हेलो बच्चों, उम्मीद है कि आप अपनी तैयारी कर रहे होंगे एग्जामिनेशन के लिए, और करना भी चाहिए, आपके कैरियर का जो सवाल है। मैं पूरी कोशिश करता रहा हूं कि इन वन शॉट के दौरान कि आपको एक बहुत अच्छी क्वालिटी का सुपर कंटेंट दूं। इस One shot video की सीरीज में हम लोग पहुंच गए चैप्टर नंबर 11 पर, जो कि है Thermal Properties of Matter. और ये जो One shot video है, ये One shot video औरों से अलग है। क्यों अलग है, इसकी भी चर्चा मैं दो मिनट करूंगा आपसे। उससे पहले कि अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करने में कुछ नहीं जाता, अरविंद सर को मोटिवेशन आता। और एक बात, अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगे, आपका इससे काम बने, तो ही आप अपने दोस्त को, एक दोस्त को कम से कम ये वीडियो शेयर जरूर करें। उसको एक अच्छा कंटेंट मिलेगा और मुझे पॉजिटिव मोटिवेशन कि मुझे और अच्छे वीडियो बनाने हैं आपके लिए। ये आपकी तरफ से अरविंद सर को गुरु दक्षिणा होगी, जिसमें आपका कुछ खर्चा नहीं लग रहा होगा। ऐसा करिएगा जरूर। आगे बात करते हैं हम लोग कि अरविंद सर के वन शॉट औरों के वन शॉट से क्यों अलग हैं, क्या खास बात है इसके अंदर। तो औरों से अलग क्यों? क्योंकि इसके अंदर सारे टॉपिक्स आपको कवर मिल रहे हैं। जीरो टू हीरो सीरीज, अगर किसी बच्चे ने कुछ भी पढ़ाई नहीं की है और ये वन शॉट देखता है तो उसका कॉन्फिडेंस लेवल यहां से यहां पहुंच जाने वाला है, बहुत तगड़ा उसको फायदा होने वाला है। साथ में प्योर टीचिंग मिलेगी, कोई फालतू टॉक्स नहीं। यानी जब जैसे ही पढ़ाई शुरू होती है, एक मिनट के बाद पूरी पढ़ाई के दौरान आपसे केवल टीचिंग की ही बात की जाएगी, प्योरेस्ट फॉर्म ऑफ टीचिंग, कोई फालतूगिरी की बात नहीं जिससे आपका टाइम वेस्ट ना हो। अभी कुछ बच्चे कहते हैं कि सर मुझे इसका प्रेजेंटेशन भी अगर मिल जाता तो <coughs> पढ़ने में काफी सहूलियत हो जाए, तो उसके लिए भी मैंने बंदोबस्त कर दिया है। आपको Arvind Academy Telegram channel पर इसके पीडीएफ्स मिल जाएंगे, वो लिंक दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन में, क्लिक करके डाउनलोड कर सकते, चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। साथ में कुछ बच्चे कहते हैं सर आपसे पढ़ने पढ़ना है मुझे, ज़्यादा आसान भाषा में आप पढ़ा देते हैं, तो ये Arvind Academy का ऐप है, ऐप को आप डाउनलोड कर दीजिए, इसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसमें कई तरह के कोर्सेज आपको मिलेंगे, जो सुटेबल कोर्स आपके हिसाब से आपको लगता है ले लीजिए। सारे कोर्सेज आपको बहुत बढ़िया मार्क्स दिलाने के लिए सक्षम है। चलिए अब पढ़ाई की शुरुआत करते हैं और चलते हैं, शुरू करते हैं। हीट, हीट क्या है? देखिए, हीट एक एनर्जी है। Heat is a form of energy which which produces in us the sensation of hotness and coldness. एक एनर्जी है जो हमारे अंदर सेंसेशन प्रोड्यूस करती है गर्माहट की या ठंडेपन की। जब हम किसी चीज को छूते हैं और वो चीज गर्म होती है, यानी वहां से एनर्जी हमारे अंदर आती है। गर्म बर्तन को मान लीजिए सुबह चाय पीते हैं, चाय के प्याले को छुएंगे तो गर्म लगता है, क्योंकि वहां से जो एनर्जी है वो हमारी बॉडी में आती है तो हमको गर्म लगता है। आजकल ठंडक चल रही है तो एटमॉस्फेयर में हमारी एनर्जी जाती है तो हमको ठंडा लगता है। तो हीट क्या हुई? हीट पहली बात एनर्जी है और हमको सेंसेशन देती है कोल्डनेस की या फिर हॉटनेस की। बढ़िया, आगे बात चलेंगे, एक कदम और आगे बढ़ाते हैं। अच्छा, कई थ्योरीज हीट को लेके रही हैं, फेल भी होती रही हैं, बनती भी रही हैं। तो एक थ्योरी हमारे पास क्या थी जिसे कैलोरिक थ्योरी ऑफ हीट बोला जाता था। इसमें यह माना जाता था, जैसा इसमें लिखा हुआ है, according to this theory heat is an invisible weightless and odourless fluid called caloric. अब इस थ्योरी के अकॉर्डिंग मैं कलर को थोड़ा चेंज कर लेना चाहूंगा। इस थ्योरी के अकॉर्डिंग ये माना जाता था कि हर जगह एटमॉस्फेयर में एक ना दिखने वाला, इनविजिबल, ना दिखने वाला, वेटलेस जिसका कोई भार ना हो, ओडोरलेस जिसकी कोई सुगंध ना हो, महक ना हो, वैसा एक फ्लूइड है जो हर जगह कैलोरिक के नाम से भरा हुआ है। जब भी कहीं पर हॉटनेस या ठंडापन आता है वहां पर कैलोरिक जो फ्लूइड है उसका आदान प्रदान होता है। लेकिन ये थ्योरी ज्यादा दिन चल नहीं पाई, ये फ्लॉप हो गई या इसमें कमियां मिली। उसका मेन कारण क्या था कि जो फ्रिक्शन था, this theory failed to explain the production of heat by friction. जो फ्रिक्शन में हीट पैदा होती थी उसको ये थ्योरी एक्सप्लेन नहीं कर पाती थी, इसलिए ये फेल हो गई। और अगली थ्योरी जो पिक्चर में आई उसका नाम था डायनेमिक थ्योरी ऑफ हीट। मैं जो भी टॉपिक आपके कोर्स में है सीबीएसई में, उसमें हर टॉपिक को एक्सप्लेन करने वाला हूं, कोई भी टॉपिक छूटेगा नहीं, irrespective of the time of this video. पूरा भरोसा करके वीडियो अंत तक देखिए विथ न्यूमेरिकल्स और सुपर सुपरलेटिव डिग्री के कॉन्सेप्ट बिल्डअप कीजिए सरल भाषा में फिजिक्स सीखते हुए। एक कदम और आगे बढ़ेंगे। और वीडियो पसंद आने पर लाइक जरूर कीजिएगा, क्योंकि जैसा हर बार मैं कहता हूं कि लाइक करने में आपका कुछ नहीं जाता, अरविंद सर को मोटिवेशन आता है। चलिए एक कदम एक कदम और आगे बढ़ाते हैं। डायनेमिक थ्योरी ऑफ हीट, फिर उसके बाद जो थ्योरी आई वो थी dynamic theory of heat. Dynamic का मतलब क्या होता है? किसी चीज का मूव करना, है ना। तो मूवमेंट हो रहा है तो किसका मूवमेंट हो रहा है? अब यहां पर देखिए बात लिखी गई, according to this theory all substances, solid, liquid, gases are made of molecules. सभी जो सब्सटेंसेस हैं वो मॉलिक्यूल से मिलके बने हुए हैं और ये जो मॉलिक्यूल्स हैं वो कॉन्टिन्यूअस रैंडम मोशन में होते हैं। भाई सभी चीजें बनी हैं मॉलिक्यूल से, चाहे वो सॉलिड हो, लिक्विड हो, गैसेस हो, और ये जो मॉलिक्यूल्स हैं वो शांति तो बनाए नहीं रखते, कॉन्टिन्यूअस रैंडम मोशन में होते हैं, हिलते रहते हैं। इस वजह से इनकी जो एनर्जी होती है, heat is an energy of molecular motion which is equal to the sum of total of kinetic energy possessed by the molecules of a body by virtue of their translational, vibrational and rotational motion. यानी जो तीन तरह के मोशन वो रख सकते हैं, ट्रांसलेशनल मोशन, वाइब्रेशनल मोशन और Rotational Motion, ये सभी तरह के मोशंस को, एनर्जीज को अगर हम जोड़ दें तो जितनी एनर्जी उनके पास रहती है वो हो जाएगी। और उसी वजह से हीट रहती है। ये बात इसमें कही गई डायनेमिक थ्योरी में कि भाई हीट क्यों होती है, हीट क्यों है, क्योंकि वो जो मॉलिक्यूल्स हैं वो मोशन कर रहे हैं, और मोशन तीन प्रकार से कर सकते हैं, translatory, vibratory, rotation, rotatory motion, जिसकी वजह से अगर ज्यादा मोशन होने लगेगा ज्यादा हीट हो जाएगी, कम मोशन होगा कम हीट होगी, ऐसी बात कही गई। अब सीजीएस यूनिट ऑफ हीट क्या होती है? कैलोरी, आपको मालूम होगा, और कैलोरी की ये डेफिनेशन है, कभी-कभी आपके यहाँ स्कूलों में पूछ ली जाती है, तो इस डेफिनेशन को भी आप दिमाग में रख सकते हैं। One calorie is defined as the heat energy required to raise, to raise the temperature of 1 gram of water through 1 degree centigrade from 14.5 degree centigrade to 15.5 degree centigrade. इसको हम बोलते हैं 1 कैलोरी ऑफ हीट। तो इसको आप डेफिनेशन को याद रख सकते हैं और आसानी से लिख सकते हैं, बहुत ही सरल डेफिनेशन है। और कैलोरी का जूल में जो कन्वर्जन है, 1 calorie is equal to 4.186 joule, ये भी आपको पता ही होगा, इसमें कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं, पहले से आप जानते होंगे, कोई स्पेशल चीज इसमें नहीं है। आगे बोलते हैं Joule's mechanical equivalent of heat. तो इसमें भी मैकेनिकल इक्विवेलेंट क्या है? It may be defined as the amount of work done that must be done to produce a unit quantity of heat. और वही बात यहां लिखी गई है, देखिए जो भी देखी थी, J is equal to 4.186 joule पर कैलो-, पर कैलोरी। तो ये J is equal to W upon Q, ये Joule's mechanical equivalent of heat है, जिसको हम याद रख सकते हैं, जहां भी कैलकुलेशन के लिए काम आती रहेगी। अब बात करते हैं टेम्परेचर की बेटा, और टेम्परेचर जैसा आप देखेंगे, ये टेम्परेचर वाला टर्म एकदम हीट से अलग है। कई बच्चे थोड़ा कंफ्यूज हो जाते हैं, कभी-कभी टेम्परेचर और हीट को एक जैसा समझ लेते हैं, ऐसी गलती मत कीजिएगा। टेम्परेचर और हीट दोनों अलग-अलग बातें हैं, क्या और कैसे ये समझेंगे। टेम्परेचर में be defined as the thermal state of a body which dis-, decides the direction of flow of heat energy from one body to the another body when they are placed in thermal contact with each other. देखिए टेम्परेचर एक डिसाइडिंग अथॉरिटी है जो ये बताता है कि हीट एनर्जी किस तरफ से किस तरफ फ्लो होगी। जैसे एक बॉडी नंबर 1 है और ये बॉडी नंबर 2 है, बॉडी नंबर 1, बॉडी नंबर 2। अगर इसको हम किसी चीज से, एक बॉडी से या किसी कंडक्टिंग मटेरियल से कनेक्ट कर दें तो हीट किस तरफ से किस तरफ जाएगी ऐसे नहीं बताया जा सकता। हम बताएंगे कि मान लीजिए इसका टेम्परेचर है 100 डिग्री सेंटीग्रेड और इसका टेम्परेचर है 90 डिग्री सेंटीग्रेड। तो हम ये बता सकेंगे कि ज्यादा टेम्परेचर से कम टेम्परेचर की तरफ हीट जाती है। 100 डिग्री सेंटीग्रेड से 90 डिग्री सेंटीग्रेड की तरफ हीट का फ्लो होगा, हीट इस तरफ मूव करेगी। तो टेम्परेचर क्या डिसाइड कर रहा है? Flow of heat. Temperature will decide, temperature will decide the flow of heat, flow of heat energy. तो फ्लो ऑफ एनर्जी डिसाइड करने वाला बंदा कौन? किंग खान। <laughs> मतलब टेम्परेचर will decide कि हीट किधर से किधर जाने वाली, क्योंकि हीट तो एनर्जी है। टेम्परेचर वो प्री मार्कर है जो ये बतावेगा कि कहां से कहां तुमको जाना है। ठीक है, एक कदम और आगे चलते हैं। हीट वर्सेस टेम्परेचर, यहां के लिए मैं रेड कलर का पेन यूज करूंगा, शायद वो ज्यादा बेहतर दिखे। दोनों में डिफरेंस है। कुल मिला के हमारी दिमाग में ये छप जाना चाहिए कि हीट और टेम्परेचर बोथ आर डिफरेंट, दोनों सेम नहीं है, दोनों अलग-अलग बातें हैं। कौन दोनों? Heat and temperature. चलिए समझ लेते हैं कि क्या अलग-अलग बातें हैं। हीट के अंदर, heat is a form of energy which produces in us the sensation of hotness और कोल्डनेस। एक एनर्जी है, सेंसेशन प्रोड्यूस करती है हॉटनेस या कोल्डनेस की। Temperature, temperature is the degree of hotness, कितनी ज्यादा गर्माहट। भाई कोई चीज गर्म है तो कितना गर्म है ये कैसे पता चले? एक चाय गर्म है और एक आग गर्म है, गर्म दोनों है, लेकिन कौन कितनी गर्म है ये कैसे बताएंगे? टेम्परेचर से बताएंगे। ठंडी है तो, तो भी टेम्परेचर से बताएंगे। It is a cause when some heat is supplied to a body its temperature increase. ये कारण है, ये कारण है कि हम जब हीट किसी को देते हैं तो उसका टेम्परेचर बढ़ता है, और ये इफेक्ट है, यानी ये कारण है और ये इसका इफेक्ट है, टेम्परेचर इफेक्ट है। It represent the total kinetic energy of the molecules of a body. ये total kinetic energy of the body है। ये क्या है? It represent the average kinetic energy possessed by the molecules of a body. Average kinetic energy, ये टोटल काइनेटिक एनर्जी। फर्क देखिएगा। Heat flows from high temperature side to low temperature side irrespective of the amounts of heat possessed by the bodies in contact. ये कह रहा है कि हीट फ्लो होती है ज्यादा टेम्परेचर से कम टेम्परेचर की तरफ। वो ये माने नहीं रखता कि हीट किसमें ज्यादा है किसमें कम, माने ये रखता है कि किस टेम्परेचर किसका ज्यादा है किसमें कम है, ज्यादा से कम।
उस तरफ हीट का फ्लो होगा। Temperature decides the direction of flow of heat from one body to another body. समझ में आती है बात? It is measured in calorie, kilo calorie और joule. It is measured in degree centigrade, Fahrenheit और केल्विन। तो ये एक बेसिक सा चार्ट है, टेबल है, जिसे आप दिमागी तौर पर तैयार कर सकते हैं। एक कदम और आगे बढ़ते हैं, अब आता थर्मोमीट्री। तो भाई थर्मोमीट्री क्या चीज होती है? तो इसके लिए मैं फिर से कलर थोड़ा बदलूंगा, थोड़ा सा वाइब्रेंट ग्रीन लेता हूं जो थोड़ा चमके। The branch of physics that deals with the measurement of temperature, तो मैंने हाईलाइट भी किया है ये मेजरमेंट ऑफ टेम्परेचर। थोड़ा और इसको मैं चक्कर में हूं कि ये मेजरमेंट ऑफ टेम्परेचर की जो कहानी है वो थर्मोमेट्री में आती है कि हम टेम्परेचर को मापना नापना <laughs> चाहते हैं, उसे हम बोलते हैं थर्मोमेट्री। बड़ी अच्छी बात है भाई, नापेंगे। अब थर्मोमीटर, जैसे एक हमारा बुखार नापने वाला भी थर्मोमीटर था, फीवर, आजकल तो बहुतों को दिक्कत हो जाती है फीवर की। तो any device use to measure the temperature of a body is called thermometer. आप जानते ही हैं, कभी ना कभी घर में इस्तेमाल हुआ ही होगा, हम लोग ही नापते रहते हैं जरूरत पड़ने पर। प्रिंसिपल ऑफ ए थर्मोमीटर क्या है? A thermometer makes use of some measurable property. कोई मेजरेबल प्रॉपर्टी को यूज करते हैं called thermometric property of a substance which changes linearly with temperature. जैसे कि जो पहले वाले थर्मोमीटर आते थे उसमें पारा भरा होता था, मरकरी एच जी। अब आजकल तो डिजिटल थर्मामीटर मिलते हैं, पुराने वाले भी आते हैं वैसे मरकरी वाले। तो मरकरी में क्या था कि टेम्परेचर के साथ वो एक्सपैंड होती थी बहुत तेजी से, तो बुखार होगा तो जल्दी से पारा चढ़ जाता था, हम बुखार नाप लेते थे। तो वो प्रॉपर्टी थी एक उसकी। और अब तो डिजिटल वाले आ गए हैं तो सर्किट पे बेस्ड होते हैं। Of a substance which changes linearly with temperature, ये बात हमारी समझ में आता है, ये प्रिंसिपल ऑफ थर्मोमीटर है, जैसा बताया आपको। आगे एक कदम और बढ़ते हैं, थर्मोमेट्रिक स्केल्स कैसे बनाई जाती हैं, इसके दो पॉइंट फिक्स किए जाते हैं बेटा। कैसे? The range between two fixed points, कौन से दो fixed points, is called fundamental intervals when which divided into a suitable number of equal divisions form a thermometric scales. दो पॉइंट हम फिक्स कर लेते हैं, कभी-कभी हम फिक्स कर लेते हैं, इट डिपेंड्स ऑन कि कैसा टेम्परेचर नापने वाले हैं। और दो पॉइंट फिक्स फिक्स कर लेने के बाद इनके बीच के सब डिविजन्स इक्वली कर लेते हैं और थर्मोमेट्रिक स्केल इसके हिसाब से दे दी जाती है। खैर, अब डिफरेंट डिफरेंट मीट्रिक स्केल्स भी होती हैं, वो भी अभी आपके सामने आएंगी। टाइप्स ऑफ थर्मोमेट्रिक स्केल्स, चार तरह की थर्मोमेट्रिक स्केल्स होती हैं, कौन-कौन सी होती हैं, क्या करते हैं वो भी समझ लेते हैं हम लोग। सेल्सियस स्केल, अब सेल्सियस स्केल की बात करें तो इसका lower fixed point ice point को रखते हैं। दो फिक्स्ड पॉइंट चाहिए थे ना बेटा हमें, ऐसे ऐसे, तो जो लोअर फिक्स्ड पॉइंट है वो जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पे रखते हैं और अपर फिक्स्ड पॉइंट को हम लोग हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड पे रखते हैं और उसके बीच में हम लोग ये स्टीम पॉइंट हो गया और ये हो गया हमारा आइस पॉइंट। मैं कलर लाइट के चक्कर में हूं, अभी तक पकड़ ना पाया हूं। <laughs> तो इसके बीच के इंटरवल्स को दो फिक्स पॉइंट में डिवाइड कर लेते हैं सौ इक्वल डिवीजन्स में। इसके बीच में जो है उसमें सौ इक्वल डिवीजन्स हम कर लेते हैं ऐसे ऐसे, और सबको एक एक डिग्री दे देते हैं, तो ये सेल्सियस स्केल बन जाती है। ध्यान क्या रखना है, lower fix point zero degree centigrade जो आइस पॉइंट्स है, अपर फिक्स पॉइंट स्टीम पॉइंट जो कि सौ डिग्री सेंटीग्रेड है। इनके बीच के जो खाने हैं, इस डिवीजन्स हैं, वो सौ डिवीजन्स हैं और एक एक डिग्री सेंटीग्रेड का डिफरेंस दे दिया है। Fahrenheit scale, lower fixed point thirty two degree Fahrenheit पे देते हैं, नीचे वाला पॉइंट क्या दिया थर्टी टू डिग्री फ़ारेनहाइट। ऊपर वाले की देखिए बात की तो दो सौ अपर फिक्स पॉइंट कहां पर है, टू हंड्रेड ट्वेल्व पर, टू हंड्रेड ट्वेल्व डिग्री फ़ारेनहाइट पर, और इसके बीच में एक सौ अस्सी इक्वल डिवीजन्स कर देते हैं। ये देखिए, इसको याद रखिएगा, इसके बीच में कितने डिवीजन्स हैं, one eighty divisions, one eighty divisions, और इसको वन डिग्री फ़ारेनहाइट से बोलते हैं। डिफरेंट स्केल से थर्मोमीटर की जो आपके ध्यान में होनी चाहिए। आगे बढ़ते हैं, एक रेमर स्केल है। The lower fixed point is taken as zero Reaumur, the upper fixed point is eighty Reaumur. Interval अस्सी रेमर का है और एक रेमर का इसके बीच का डिफरेंस हो जाता है। कैल्विन स्केल, इससे जान पहचान होगी आपकी। लोअर फिक्स पॉइंट क्या है इसका, two seventy three point one five kelvin. फिर अपर फिक्स फिक्स पॉइंट बात करते हैं जो कि three seventy three point one five kelvin हो जाएगा। बीच में सौ डिवीजन्स के इक्वल पार्ट कर देंगे आप, सौ डिवीजन्स, तो लोअर फिक्स पॉइंट हो गया two seventy three point one five, upper fix point हो गया three seventy three point one five, interval हो गया बीच के सौ। एसआई यूनिट ऑफ टेम्परेचर एक केल्विन होती है, ये आप जानते ही हैं टेम्परेचर की एसआई यूनिट केल्विन। तो ये टाइप्स ऑफ थर्मोमेट्रिक स्केल भी हो गई आपको, जो आपकी जानकारी में होना जरूरी है।
अब मेजरमेंट ऑफ टेम्परेचर, एक दूसरे में इनको चेंज करने का भी प्रोसेस होता है, एक स्केल से दूसरी स्केल में। तो TC, TF, TR and TK are the temperatures of a body in Celsius, Fahrenheit, Reaumur and Kelvin scales respectively. Then ये एक फॉर्मूला है, दोनों एक ही फॉर्मूले, नीचे मैंने कैंसिल करके लिख दिया है। TC minus zero upon hundred is equal to TF minus thirty two point one eighty. जो डिविजन्स थे वो नीचे आए हैं। TR minus zero upon eighty is equal to TK minus two seventy three point one five upon hundred. और नीचे जो है आप देखेंगे तो ये 20 से डिवाइड करके ये फिगर आ गई है। 20 से डिवाइड करेंगे तो ये फिगर आ जाएगी। तो ये फॉर्मूला आपको याद होना चाहिए बेटा, ये फॉर्मूला आपको याद होना चाहिए क्योंकि अक्सर इस पे न्यूमेरिकल आपके बन जाते हैं, सरल न्यूमेरिकल आते हैं, लेकिन ये फॉर्मूला बेस्ड न्यूमेरिकल होते हैं जो आप तभी कर पावेंगे जब आपको आएगा। मेरे ख्याल से आप बात समझ पा रहे हैं, ठीक। आगे चलते हैं हम लोग। ये एक न्यूमेरिकल है, इसको करके मैं दिखाता हूं। At what temperature do the readings of Celsius and Fahrenheit scales coincide? Celsius और फ़ारेनहाइट स्केल जो हैं वो कोइंसाइड कर जाएं। हम इसको सॉल्व करने में मान लेते हैं जहां पर ये कोइंसाइड कर रही हैं, let TC is equal to TF is equal to X, वो टेम्परेचर क्या है, एक्स है। अब ये जो फॉर्मूला यहां लगाया था बेटा, ये टीसी वाला ये फॉर्मूला और टीएफ वाला ये फॉर्मूला, इसका इस्तेमाल करने वाले हैं हम लोग इन दोनों के, इन दोनों का पेयर का। तो इसको मैं लिख देता हूं TC minus zero upon hundred is equal to TF minus thirty two upon one eighty. देखिए उसी का जो फॉर्मूला था उसको लिख दिया गया है। अब यहां पर हम कर, क्या करेंगे, इसकी वैल्यू कर देंगे पुट टीसी टीएफ की एक्स के बराबर। तो इसकी जगह एक्स रखा और टीएफ की जगह भी एक्स रखा। बड़ी आसानी से और अच्छी तरह आप देख पा रहे होंगे। अब जीरो का तो कुछ मतलब नहीं, चाहे तो क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करके सॉल्व कर सकते हैं। तो आ गया वन एट्टी एक्स बराबर hundred x minus thirty two hundred. और बात करें, इसको और सॉल्व करें अगर, तो 100 घटेगा तो आ जाएगा अस्सी एक्स बराबर माइनस थर्टी टू हंड्रेड, और एक्स की वैल्यू इससे क्या आ जाएगी, माइनस फोर्टी डिग्री। इसका मतलब क्या है, hence Minus forty degree centigrade and minus forty degree Fahrenheit are identical temperatures. Identical temperatures. ये आपका आंसर हो गया बेटा। बस इसको थोड़ा हाईलाइट कर देना चाहिए मुझे। ये दिस इज योर आंसर, ये जो लिखा हुआ है। इस तरह से क्वेश्चन आप कर सकते हैं। ऐसे क्वेश्चन एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं और आपको करने भी चाहिए होंगे। चलिए एक कदम और आगे चलते हैं, इंटरेस्टिंग चीज मिल रही है आगे। एब्सोल्यूट जीरो और ऑफ टेम्परेचर, एब्सोल्यूट जीरो क्या होता है इसकी बात करेंगे। तो दिखा, लिखा क्या है कि एब्सोल्यूट जीरो में the lowest point temperature of minus 273.15 degree centigrade at which a gas is supposed to have a zero volume. Gas का वॉल्यूम कितना हो जाएगा? Zero, volume zero and zero pressure, and at which entire molecular motion stops and is called the absolute zero of the temperature. यानी <coughs> एब्सोल्यूट जीरो का मतलब क्या रहा डिग्री सेंटीग्रेड में? Minus two seventy three point one five degree centigrade का टेम्परेचर, वहां पर आपका वॉल्यूम ऑफ द गैस शून्य हो जाएगी, प्रेशर जीरो हो जाएगा और मॉलिक्यूलर एक्शन, जो मॉलिक्यूल हिलते हैं किसी भी मटेरियल में, सॉलिड गैस वगैरह में, गैस वगैरह में, वो सब रुक जाएगा। अब ये कैसे आप समझ सकते हैं? देखिए ये फॉर्मूला आपके पास चार्ल्स लॉ लिखा हुआ है। अब चार्ल्स लॉ में अगर मैं यहां पर टेम्परेचर माइनस रखना शुरू कर दूं, ध्यान से देखिए, तो आप क्या लिख सकते हो? V, V naught one minus T upon two seventy three point one five, ऐसे वैल्यू रखोगे। ये वैल्यू आप अगर, क्योंकि कई जगह क्या होगा, जब टेम्परेचर घटाओगे ना गैस का तो वो कंडेंस हो जाती है, यहीं पे पहुंच के कहीं पे कंडेंस हो जाएगी, नीचे, नीचे जाने का स्थिति ही नहीं बनेगा, वो सॉलिड बन चुकी होगी। लेकिन अगर आपको एक्स्ट्रापोलेट कर दें इस फिगर, इस फॉर्मूले के हिसाब से, तो ये कहां पर जाकर ये वॉल्यूम जीरो करेगी, आप देखिए। तो ये वॉल्यूम जीरो कहां होगा, थोड़ा मैं और गया और लिख देता हूं, ये होगा, मैं एलसीएम ले लेता हूं यहां, two seventy three point one five minus T upon two seventy three point one five, देख पा रहे होंगे। तो टेम्परेचर कितना है कहां पर, माइनस में रखा था, तो two seventy three point one five पे शून्य हो पाएगा। ये क्या हो पाएगा, टी बराबर two seventy three point one five.
और ये माइनस में रखा है, यानी ये वैल्यू कहां पर आ गई, इसको एक्स्ट्रापोलेट करने पर इस जगह पर, यहां पर एक्स्ट्रापोलेट किया तो हमारा वॉल्यूम जब ये जीरो हो गया तो V minus T, इस समय V minus T कितना हो गया बेटा, जीरो, क्योंकि ये वैल्यू जीरो हो चुकी है, ध्यान देना, वॉल्यूम जीरो हो गया। अब इससे कम का टेम्परेचर नहीं रख सकते, क्योंकि अगर इससे कम का टेम्परेचर रख दोगे मेरे बच्चों तो होगा क्या, ये ग्राफ नीचे चला आएगा, और नीचे आने का मतलब क्या है, वॉल्यूम का निगेटिव हो जाना, और किसी भी चीज का वॉल्यूम निगेटिव होना मीनिंगलेस बात है, सेंसलेस बात है। ऐसा कहीं होता है? वॉल्यूम का मतलब होता है इसका कुछ वॉल्यूम है, तो वॉल्यूम जीरो तो हो सकता है, निगेटिव होने का मतलब क्या, वॉल्यूम निगेटिव होने का क्या मतलब हुआ? कोई तुमसे बोले तुम्हारी हाइट निगेटिव है तो इसका कोई मतलब होता है? तुम्हारी हाइट कम हो सकती है, ज्यादा हो सकती है, कोई पुच्चू कुच्चू कुच्चू हो, जीरो हो सकती है, चलो मान लिया, तुम्हारी नहीं, किसी अवस्था में किसी की हाइट निगेटिव हो जाए, इसका क्या मतलब हो गया? ये तो कोई मतलब नहीं होता, ये तो मीनिंगलेस है, सेंसलेस है। तो वॉल्यूम निगेटिव नहीं हो सकता। अगर वॉल्यूम निगेटिव नहीं हो सकता यहां पर, तो यहां पर वॉल्यूम हो गया जीरो, और वॉल्यूम जीरो कब होगा? जब हमारा वॉल्यूम जीरो होगा तो प्रेशर भी जीरो होगा, और काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैसेस के बेसिस पर यहां पर जो मॉलिक्यूलर मोशन है वो भी शून्य हो जाए। तो ये हमें इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, ध्यान रखना चाहिए कि एब्सोल्यूट जीरो पर, एब्सोल्यूट जीरो ऑफ टेम्परेचर पर हमारा जो गैस होता है उसका वॉल्यूम, उसका वॉल्यूम जीरो वॉल्यूम होता है, प्रेशर जीरो होता है, और साथ में मॉलिक्यूलर मोशन थम जाता है, रुक जाता है। और यहां वो कहां पर होता है? Minus two seventy three point one five degree centigrade पर। यह कहानी यहां पर होती है, इसको आप ध्यान रखिएगा। मैंने काफी कोशिश की है कि आप इसको बेहतर ढंग से समझ पाए। ठीक है, आगे चलते हैं। अब इसी बेस, बेस को देखते हुए, बात को देखते हुए एब्सोल्यूट स्केल ऑफ टेम्परेचर बना दी गई। इसमें क्या बोला लॉर्ड केल्विन साहब ने, इन्होंने बताया और समझाया कि न्यू स्केल ऑफ टेम्परेचर बना देनी चाहिए minus two seventy three point one five को जीरो कंसीडर करते हुए, क्योंकि वहां पर जीरो देखा था हम लोगों ने, तो क्यों ना हम लोग जीरो वहां से कंसीडर करें। This scale of temperature is known as a Kelvin scale, और इस स्केल को हमने क्या बोला, केल्विन स्केल, जहां पर हमारा एब्सोल्यूट जीरो से जो शुरू होती है। ठीक है, और अब ये एक फॉर्मूला आ गया जहां पर टेम्परेचर केल्विन में निकालना हो तो डिग्री सेंटीग्रेड में रखिए और उसमें दो सौ two seventy three और जोड़ दीजिए तो ये केल्विन में निकल आएगा। तो ये इंपॉर्टेंट है, आपको पता भी है और आसान भी है, ठीक है। Thus ice points on absolute scale is 273.15 degree centigrade, वो डिग्री नहीं केल्विन, क्योंकि आइस पॉइंट के लिए 0 डिग्री सेंटीग्रेड डालोगे तो दो सौ तिहत्तर दशमलव एक पांच आ जाएगा। And the steam point 100 degree centigrade कितना हो गया, 373.15 केल्विन। ये बात भी देखिए, 100 यहां डालोगे तो जुड़ के 373.15 केल्विन आ जाएगा। ये एब्सोल्यूट स्केल ऑफ टेम्परेचर की बात बन जाती है। चलते हैं एक कदम आगे हम लोग, फर्स्ट क्लास समझते रहो और करते रहो। ट्रिपल पॉइंट ऑफ वाटर बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बच्चे इसको लेके कंफ्यूज रहते हैं, जबकि बहुत ज्यादा सरल बात है। ट्रिपल पॉइंट ऑफ टेम्परेचर का मतलब क्या है? ट्रिपल मतलब तीनों। कौन से तीनों? बहुत सिंपल सी बात, वाटर की बात कर रहा है तो वाटर की तीनों स्टेट, स्टेट क्या होती हैं? वाटर सॉलिड में पाया जाता है जब वो आइस होता है, बर्फ होती है। लिक्विड में पाया जाता है जब उसको पानी के फॉर्म में होता है। और आपने देखा होगा कभी-कभी बर्फ के ऊपर से भाप निकलती दिखती है आपको, वेपर, वाटर वेपर, तो वो वेपर फॉर्म में भी होता है। जब ये तीनों स्टेट एक साथ एग्जिस्ट, को एग्जिस्ट कर रही होती हैं, तो हम बोलते हैं कि ये तीनों एक साथ को एग्जिस्ट कर रही हैं। उस समय चर्चा की जाती है ट्रिपल पॉइंट ऑफ वाटर की। अब यही बात यहां पे लिखी हुई है, the triple point of water is the state at which the three phases of water, namely ice, liquid water and water vapor, are equally stable and coexist in equilibrium. समझ पाए होंगे, ये हो गया आइस, यहां पे थोड़ा सा पानी पड़ा हुआ है और ये वेपर निकल रही है। ये वाटर की कहानी दिखा रहा हूं आपको, ठीक। ये है आइस, ये है लिक्विड आइस और ये वाटर वेपर, वाटर वेपर। ये तीनों कंडीशन को एग्जिस्ट करें इक्वली स्टेबल कंडीशंस के अंदर। इट इज यूनिक, ये बहुत ही स्पेशल कंडीशन है, यूनिक कंडीशन है, because it occurs at a specific temperature and pressure. ये एक स्पेशल टेम्परेचर और प्रेशर पे होती है। वो टेम्परेचर क्या है? वो टेम्परेचर है 273.16 केल्विन, करीब करीब 0.01 डिग्री सेंटीग्रेड। तो 0.01 डिग्री सेंटीग्रेड पर ये होती है। और प्रेशर कितना होता है? And a specific pressure of 0.46 centimetre of mercury column. इस टेम्परेचर और इस प्रेशर पर ये तीनों अवस्थाएं आपको बर्फ की मिल जाती हैं और इसे बोलते हैं ट्रिपल पॉइंट ऑफ वाटर। ये आपको ध्यान रखना है और बहुत सरल भी है। In the absolute Kelvin scale, absolute Kelvin scale में इस ट्रिपल पॉइंट ऑफ वाटर को खास तवज्जो या इंपॉर्टेंस दी जाती है। तो in the absolute Kelvin scale the triple point of water is assigned the value of 273.16 Kelvin. The absolute zero is taken as the other fixed point on the scale, यानी दो फिक्स्ड पॉइंट हो गए, एक फिक्स्ड पॉइंट ये 273.16 Kelvin triple point of water और एक एब्सोल्यूट जीरो उसके लिए अलग फिक्स्ड पॉइंट। तो ये ट्रिपल पॉइंट ऑफ वाटर है, बहुत ही सरल, और मैंने बिल्कुल चार पांच लाइनों में आपको बहुत ही सुंदर ढंग से बता दिया। उम्मीद है आपको काफी दिनों तक, सालों तक याद रहेगा। चलते हैं कदम और, और वीडियो पसंद आए तो लाइक करना मत भूलिएगा। ये मेहनत बच्चों आपके लिए है। आप जब लाइक करते हैं, मैंने कहा आपको लाइक करने में आपका कुछ नहीं जाता, अरविंद सर को मोटिवेशन आता। अरविंद सर को मोटिवेशन आएगा तो आपके लिए और मेहनत कर पाएंगे, अल्टीमेटली बेनिफिट आपका ही है। खैर बात को आगे ले चलते हैं। लाइक जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और जो घंटी होती है ऑल करके नोटिफिकेशन क्लिक करें। मैं ऐसे वीडियो और लेके आता रहूंगा जिससे आपको सपोर्ट मिल सके। फिजिक्स के वन शॉट आपको कंप्लीट करके देने हैं। कई बच्चे मैथ्स की भी बात कर रहे हैं तो वहां भी आगे बढ़ के देना है आपको। खैर थर्मल एक्सपेंशन की बात करते हैं, अगला टॉपिक आ जाता है थर्मल <coughs> एक्सपेंशन। तो थर्मल एक्सपेंशन क्या है बेटा, उसकी समझने की बात करेंगे। The increase in the size of a body when it is heated is called the thermal expansion. जब किसी बॉडी को हम हीट करते हैं तो हीट होने की वजह से वो एक्सपैंड कर जाती है, उसी को हम बोलते हैं थर्मल एक्सपेंशन। आप जानते ही हैं गर्मियों के दिनों में बॉडी एक्सपैंड कर जाती है नॉर्मली मेटल्स वगैरह, और सर्दियों के दिनों में थोड़ा सा कंप्रेस हो जाती हैं। ये कहानियां होती हैं इसके अंदर। आगे देखते हैं कि क्योंकि जो थर्मल एक्सपेंशन है वो कई तरह के होते हैं। Different type of thermal expansion majorly तीन तरह के हमारे कोर्स में हैं। लीनियर एक्सपेंशन, ये लेंथ वाइज होता है, कोई मेटल रॉड है, वायर है, तो वायर में लेंथ वाइज एक्सपेंशन जो होगा वो लीनियर एक्सपेंशन है। सुपरफिशियल एक्सपेंशन, कोई मान लीजिए मेटल की शीट है, भाई इस शीट को गर्म करोगे तो ये लेंथ वाइज भी बढ़ेगी और ये इधर चौड़ाई भी इसकी बढ़ेगी, तो इस लंबाई चौड़ाई दोनों में एरिया बढ़ेगा इसका, क्योंकि इसकी कहानी क्या हो गई, एरिया वाली, तो इसको बोलते हैं सुपरफिशियल एक्सपेंशन। फिर क्यूबिकल एक्सपेंशन होता है, इसका वॉल्यूम बढ़ता है उस समय, भाई कोई क्यूब है और उस समय क्यूबिकल एक्सपेंशन पिक्चर में आता है। जब इसको गर्म करने लगते हैं, हीट हीट अप होता है तो वॉल्यूम एक्सपैंड कर जाता है। It is the increase in the volume of the block on heating. तो linear expansion, superficial expansion, cubical expansion, तीन तरह के मेजर एक्सपेंशन हमें देखने हैं। अब यहां पर देखिए, अगर एक्सपेंशन होता है, भाई मान लीजिए कोई दो रॉड हैं, वायर हैं, दोनों में एक्सपेंशन हो रहा है, तब ये कैसे पता करेंगे कि किसमें ज्यादा एक्सपेंशन की प्रॉपर्टी है और किसमें कम एक्सपेंशन की प्रॉपर्टी है। भाई दो बच्चे हैं, दोनों अच्छे हैं, कौन कम अच्छा है कौन ज्यादा अच्छा है, ये कैसे पता लगाया जाए? क्योंकि फिजिक्स यहीं खत्म नहीं हो जाती कि ये अच्छा है, ये कम अच्छा है, ये ज्यादा अच्छा। ये पता होना चाहिए कितना, how much magnification, quantification जरूरी है। उसलिए <coughs> हम लोग करते क्या है, कोफिशिएंट ऑफ लीनियर एक्सपेंशन की बात होती है। तो कोफिशिएंट ऑफ लीनियर एक्सपेंशन क्या है, जिसे हम लोग यहां पर अल्फा से डिनोट करते हैं, यहां पे लिखा भी हुआ है। अल्फा ये बताता है कि किसमें कितना प्रॉपर्टी है लीनियर एक्सपेंशन का। अल्फा ज्यादा होगा तो ज्यादा एक्सपेंशन होगा, अल्फा कम है तो कम एक्सपेंशन होगा। The coefficient of linear expansion of the material of a solid rod is defined as the increase in length, increase in length per unit original length per degree rise in its temperature. इसी फॉर्मूले से निकला है, alpha is equal to delta L upon L upon L into delta T. अब इसको कह रहा है ना कि एल और डेल्टा टी को वन कर दो तो डेल्टा एल बराबर अल्फा हो जाएगा। तो increase in length delta L per unit original length when increase कर दो पर डिग्री सेंटीग्रेड, तो अल्फा के बराबर हो जाएगा। That is the coefficient of linear expansion, unit है पर डिग्री सेंटीग्रेड या पर डिग्री केल्विन। इसका एक और फॉर्मूला होता है, एल हमारी ओरिजिनल लेंथ है और एल डैश है after expansion, one plus alpha into delta T. तो अगर आपने डेल्टा टी टेम्परेचर बढ़ा दिया है तो उस समय अगर coefficient of linear expansion alpha हमको मालूम है तो हम एल डैश निकाल सकते हैं। यानी अब नई वाली लेंथ कितनी हो गई, पहले एल थी, डेल्टा टी टेम्परेचर बढ़ा दिया, कोफिशिएंट अल्फा पता है, तो एल डैश कितनी है वो इससे पता चल जाएगा। इस फॉर्मूले का भी इस्तेमाल किया जा सकता है। चलते हैं एक कदम और आगे। कोफिशिएंट ऑफ सुपरफिशियल एक्सपेंशन इसी तरीके से जैसा भी समझा है, इसको हम लोग बीटा कहते हैं, आप देख पा रहे होंगे, इसको क्या बोलेंगे, बीटा। तो the coefficient of superficial expansion of a metal sheet is defined as the increase in its surface area per unit original surface area Per degree rise in temperature इसी फॉर्मूले से निकला, beta is equal to delta S upon S into delta T. Formula वही हो गया, S dash equal to S one plus beta into delta T. और सुपरफिशियल एक्सपेंशन आप समझ रहे हैं, एरिया में एक्सपेंशन की बातचीत की जा रही है। बस हो गया काम, बहुत ही सरल होता है, इसमें कोई परेशानी थोड़ी है। आगे बातचीत की जाए coefficient of cubical expansion. Cubical में क्यूब का जिक्र है तो gamma is equal to delta V upon V into delta T. ये क्यूबिकल एक्सपेंशन है पर डिग्री सेंटीग्रेड या पर केल्विन की बात की जा रही है, और वही डेफिनेशन इससे निकाल के लिख दी गई है। We dash है V one plus gamma into delta T. अब इसमें अल्फा बीटा गामा में रिलेशनशिप होती है, वो भी हमें ध्यान रखनी चाहिए। Relation between alpha beta gamma, तो अल्फा बीटा <coughs> ये काफी पूछा जाता है, alpha is to beta is to gamma लिखा हुआ है, मैं दोबारा लिख रहा हूं उसको, one is to two is to three. ये रिलेशनशिप बड़ी इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम में आती रहती है। Beta is equal to two alpha, gamma is equal to three alpha. ये रिलेशनशिप बड़ी इंपॉर्टेंट है, ये आपको ध्यान रखनी चाहिए, तो इसको तैयारी आप जरूर कर लिए कर लेंगे। अगली बात देखते हैं, variation of gamma with temperature. Normally temperature बढ़ाने पर मेटल्स वगैरह में गामा कैसा कैसा नेचर शो करता है, तो कोफिशिएंट ऑफ क्यूबिकल एक्सपेंशन है गामा। जैसे आप भूले ना, इसलिए मैंने दोबारा लिख दिया था कि आखिर गामा क्या है, तो एक कोफिशिएंट ऑफ क्यूबिकल एक्सपेंशन है। तो the value of gamma first increase with temperature. यहां पे देखिए टेम्परेचर बढ़ाने पर शुरू में गामा बढ़ता है, शुरू में ये गामा बढ़ रहा है, फिर कुछ देर बाद ये हो जाएगा कांस्टेंट। तो यही बात यहां पर लिखी गई है कि the value of gamma first increase with temperature and then becomes constant at a high temperature above 500 kelvin. 500 kelvin के आसपास ये कांस्टेंट हो जाता है। ये variation of gamma of copper लिखा है विद टेम्परेचर। तो मेटल वगैरह में शुरू में गामा बढ़ता है टेम्परेचर के साथ, उसके बाद एक कांस्टेंट रूप ले लेता है। ये छोटी छोटी बातें भी मैं बता रहा हूं आपको, जिससे बात आप पूरी तरह से पकड़ते रहें। अब variation of gamma with ideal gas में क्या होता है, तो आइडियल गैस में क्या कहानी है देखिए। आइडियल गैस में क्या होता है, ये रिलेशनशिप डेवलप होती है फॉर आइडियल गैस। आपके यहां पूछे तो संभालिएगा, gamma is equal to one upon T.
For an ideal gas the coefficient of volume expansion decreases with the increase in temperature. यहां पर टेम्परेचर बढ़ाओगे तो गामा कम होगा, तो gamma is inversely proportional to one upon T. ये कहानी यहां पर आ जाती है। टेम्परेचर बढ़ाने पर गामा कम होता है, किस कार्यक्रम में? आइडियल गैस के लिए। तो आइडियल गैस के लिए पूछा जाए तो ये रिलेशनशिप आप ध्यान में रखेंगे और ऐसा जवाब देंगे। बहुत ही आसानी से इसको किया जा सकता है, तो थोड़ा बहुत मैंने करके दिखाया, आप चाहें तो उसको कर भी सकते हैं। PV is equal to nRT होता है और कांस्टेंट प्रेशर के ऊपर इसको डिफरेंशिएट करेंगे तो कांस्टेंट प्रेशर है तो P differentiate कर दो, P delta V is equal to N R delta T लिख सकते हैं। यहां से देखिए वो वैल्यू लिखी गई है, यहां से ही अगर निकालें तो डेल्टा V लिखो, यहां डेल्टा V और आ, इसको डिवाइड कर लीजिए आप, डेल्टा V हो गया, डिवाइड मार दीजिए ऊपर वाले से, इस इक्वेशन को इससे डिवाइड कर दीजिए, तो ये हटो P V P into delta V upon P V, फिर N R delta T upon N R T. तो यहां पर देखिए P से P गया कट, N से N cut गया, R से R cut गया, और ये जो वैल्यू अब क्या बनी देखिए, ये ये बन गई delta V upon V delta T upon T. इस डेल्टा टी को नीचे ले आइए तो ये एक्सप्रेशन मिल जाएगा आपको, delta V upon V into delta T is equal to one upon T. और यहां से, और ये क्या है, that is gamma by definition. What is this? This is gamma by definition. तो gamma is equal to one upon T, और इस तरह प्रूव कर सकते हैं। खैर प्रूव करने की बात अलग की है, मुद्दा पकड़े रहना ज्यादा जरूरी है, है ना। चलिए एक कदम और आगे चलते हैं। अब practical application of thermal expansion, जो थर्मल एक्सपेंशन है इसका प्रैक्टिकल एप्लीकेशन देखिए, जो एग्जाम्पल्स के तौर पे माना जाता है, मांगा जाता है, आपको पता होना चाहिए। Small gap is left between the iron rails of the railway track. आपने रेलवे की पटरियां देखी होंगी, इनके बीच जब लोहे की पटरी बिछाई जाती है तो गैप छोड़ देते हैं, ऐसे ट्रैक रहता है और दूसरी पटरी के बीच में ऐसे गैप रहता है, है ना। फिर ये पटरी में बाकी यहाँ नट बोल्ट टाइट रहते हैं दोनों तरफ, ये तो आपने देखा ही होगा। तो ऐसा क्यों करते हैं? इसलिए कि जब प्रॉपर गैप होता है, ये नहीं बहुत बड़ा गैप हो, थोड़ा सा गैप होता है, इसलिए कि गर्मियां जब आती हैं तो ये लोहा एक्सपैंड करता है, तो इसको जगह मिल जाए, जैसे ये जब ये एक्सपैंड करे, थोड़ा सा बढ़े दोनों लोहे आपस में, तो इनके पास जगह रहे एक्सपैंड करने की, तो मुड़ेंगे नहीं। अगर ये इसके पास जगह नहीं रहेगी और एक्सपैंड करेगा तो ये जो ट्रैक्स हैं आपस में जगह नहीं पाएंगे तो टेढ़े हो जाएंगे, तो ट्रेन चल नहीं पाएगी, फिर समस्या खड़ी हो जाएगी और एक ही सीजन में समस्या खड़ी हो जाएगी। कस के गर्मी पड़ी नहीं कि इन्होंने अपनी जगह बनाई नहीं और सारे ट्रैक्स हो जाएंगे टेढ़े। इसलिए गैप्स रखे जाते हैं ट्रैक के बीच में लोहे के। Space is left behind the girders used for supporting bridges. आपने देखे होंगे जो ब्रिज बनाए जाते हैं जिसपे फ्लाईओवर्स हैं, ब्रिजेस हैं, वहाँ मोटे-मोटे गार्डर्स रखे जाते हैं लोहे के, ऐसे लोहे के जैसे ये रेल्स होती हैं तो मोटे-मोटे गार्डर्स होते हैं इस तरह के लोहे के, आई शेप्ड गार्डर्स होते हैं, बहुत हैवी हैवी। आपने मेट्रो का काम आपकी सिटी में चल रहा हो वहां यूज करते हुए देखा होगा, या फ्लाईओवर्स बन रहे हों तो ऐसे के बीच में भी गैप छोड़ा जाता है फ्लाईओवर बनाते वक्त, पुल बनाते वक्त, है ना। इसलिए कि वहां पे भी अगर अंदर हम जगह नहीं छोड़ेंगे, अगर जगह नहीं जिस पे हम रखते हैं फ्लाईओवर, अगर जगह नहीं छोड़ेंगे, आपस में लड़े वो तो चरमरा के बैठेगा, फिर वो गैप रहना जरूरी है। The iron ring to be put on the rim of a cart, जो रिम ऑफ ए कार्ट रहती है, जो घोड़ा गाड़ी रहती है, उसके ऊपर जो आयरन की रिंग चढ़ाते हैं वो थोड़ी छोटी चढ़ाते हैं, गर्म कर लेते हैं, चढ़ा देते हैं, और जब ठंडी होती तो चपक के बैठ जाती है, कोई स्पेस नहीं रहता। एक ग्लास स्टॉपर, जो शीशे ग्लास, ये मान लीजिए शीशी है कोई, एक बड़ी अजीब सी शीशी, इसमें कोई कॉर्क वगैरह फंस जाए, ग्लास स्टॉपर ना निकल रहा हो तो शीशी को हल्का सा गर्म कर दीजिए, एक्सपैंड हो जाएगी, कॉर्क बाहर आ जाएगा, आराम से निकाल सकते हैं। Only platinum wire is used for fusing into glass. जो ग्लास के अंदर प्लैटिनम वायर को ही फ्यूज किया जाता है, उसका कारण क्या है? क्योंकि ग्लास और प्लैटिनम वायर का जो कोफिशिएंट है एक्सपेंशन का, वो मोर और लेस बराबर रहता है। तो जब भी ठंडक या गर्मी आती है दोनों सेम एक्सपेंशन में मोर और लेस रहते हैं, इसलिए टूट फूट नहीं होती। वरना ग्लास के अंदर कोई और वायर डाल दीजिए जिसका एक्सपेंशन ग्लास से अलग है, तो गर्मी में पता लगा ग्लास किसी और तरीके से एक्सपेंड किया और अंदर वाला मेटल किसी और तरीके से एक्सपेंड किया, टूट गया ग्लास, ऐसा हो जाता है। ये सब एक जनरल एग्जाम्पल्स हैं, एप्लीकेशंस हैं जो आपकी समझ में आना चाहिए। एक कदम और आगे चलते हैं।
अब variation of density with temperature, इसको भी पकड़ के रखें। The density of a solid और a liquid decreases with the increase in temperature. किस तरह डिक्रीज इंक्रीज होती है वो यहां पर लिखा हुआ है। Rho dash is equal to rho one minus gamma into delta T. तो ये बात आप ध्यान रखिए और इस तरीके से इसको टैकल किया जाएगा। आगे चलते हैं, बड़ी अच्छी इंपॉर्टेंट टॉपिक है और काफ़ी इंटरेस्टिंग भी है, कई बच्चे इसको पढ़ते रहते हैं और समझते रहते हैं। ये एनोलमस, एनोमलस बिहेवियर या एक्सपेंशन ऑफ वाटर है। तो ये <coughs> बेसिकली एक एबनॉर्मल बिहेवियर ऑफ वाटर है। आखिर ये <coughs> एक मिनट, जो एनोमलस बिहेवियर है या जो एबनॉर्मल बिहेवियर ऑफ वाटर है, ये एबनॉर्मल बिहेवियर क्यों कह रहे हैं इसको हम, ये समझ लेते हैं। देखिए, और ये बड़ा काम का है, भगवान ने इसको एक खास खास बिहेवियर दिया है, एबनॉर्मेलिटी दी है, जिससे हमारा एक्वाटिक लाइफ, समुद्र के अंदर की लाइफ, नदी के अंदर के जीवन, मछलियां, प्लांट सब बचे हुए हैं, वरना लेने के देने पड़ गए होते, खत्म हो गया होता life. Almost all liquid expands और बीइंग हीटेड। जब हम किसी भी लिक्विड को गर्म करते हैं तो एक्सपैंड करता है, यही बिहेवियर है। पानी को गर्म करेंगे एक्सपैंड कर जाएगा, और पानी को नहीं, किसी भी चीज को गर्म करेंगे तो एक्सपैंड कर जाएगा। But water behaves in a peculiar manner, लेकिन पानी की व्यवस्था थोड़ी अलग है, यही एबनॉर्मेलिटी है, इसी को बोलते हैं एनोमलस बिहेवियर या एक्सपेंशन। क्या इसमें फर्क है? देखो, when water at zero degree centigrade, जब पानी जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पर होता है उसको हम गर्म करना शुरू करते हैं। जब हम उस समय गर्म करते हैं तो इसका वॉल्यूम बढ़ता नहीं है, घटता है शुरू में। नॉर्मली क्या होता है, चीजें एक्सपैंड करती गर्म करने में, लेकिन ये क्या कर रहा है, जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पर जब आप इसको गर्मा रहे हैं तो वॉल्यूम बढ़ने की जगह वॉल्यूम घट रहा है, एबनॉर्मेलिटी है इसकी, एनोमलस बिहेवियर इसी को बोलेंगे, घटता है और जिसकी वजह से इसकी डेंसिटी बढ़ती है। अब ये बढ़ते बढ़ते क्या होता है, ये चार डिग्री सेंटीग्रेड तक ऐसा ही कार्यक्रम रखता है, यानी जीरो डिग्री से लेकर चार डिग्री तक वॉल्यूम घटता चला जाता है, डेंसिटी बढ़ती चली जाती है। चार डिग्री सेंटीग्रेड पर पीक अचीव हो जाता है, मैक्सिमम डेंसिटी लोएस्ट वॉल्यूम। उसके बाद आप फर्दर गर्म करते हैं above four degree centigrade, the volume, तब उसके बाद वॉल्यूम बढ़ना शुरू होता है and therefore the density decreases, उसके बाद डेंसिटी कम होती है। Thus water at four degree centigrade has the maximum density.
सॉरी, तो ये 4 डिग्री सेंटीग्रेड पे मैक्सिमम डेंसिटी मिलती है। यही जो बिहेवियर है, शुरू में गर्म करने पर 0 डिग्री से 4 डिग्री तक वाटर का वॉल्यूम घटना, यही इसका एबनॉर्मल बिहेवियर है, इसी को एनोमलस बिहेवियर बोलते हैं। और this is the anomalous expansion of water behaviour. इससे फायदा क्या होता है और क्या है ये समझ लेते हैं। अब ये देखिए, यहां पर मैं रेड कलर लेता हूं जिससे आपको थोड़ा बेहतर बता पाऊं। यहां पर देखिए क्या हुआ, टेम्परेचर था यहां और ये वॉल्यूम है। यहां पर देखिए 4 डिग्री के आसपास तक वॉल्यूम सबसे कम गया है, फिर इसके बाद आपने गर्म किया तो वॉल्यूम बढ़ा है। ये टेम्परेचर है, ये डेंसिटी है। 4 डिग्री सेंटीग्रेड पर डेंसिटी मैक्सिमम है, पर बढ़ती गई बढ़ती गई बढ़ती गई, 4 पे मैक्सिमम, फिर डाउन हुई है। और ये एक्वाटिक लाइफ लिखी है। अब क्या होता है कि जब ठंडक पड़नी शुरू होती है <clears throat> तो झील का पानी, नदी का पानी जमना शुरू होता है। जैसे आजकल ठंडक पड़ रही है तो ठंडक पड़ेगी तो जमेगा। तो ये जो, ये जो अब मान लो ये, ये, ये झील है ये, और झील के अंदर ही पानी है, वाटर। <clears throat> यहाँ कोल्ड वेव्स चली, टेम्परेचर फॉल हुआ, तो यहाँ का जो टॉप लेवल है वो 0 डिग्री सेंटीग्रेड बन जाता है। <coughs> ये बन जाता है आइस, क्योंकि ये एटमॉस्फेयर के कांटेक्ट में है, तो इसका डिग्री फॉल होता रहता है और 0 डिग्री सेंटीग्रेड हो जाता है। अब क्या होता है कि इसके, इसके का, जो करीब वाले हैं 1 डिग्री सेंटीग्रेड पे आते हैं। जैसे ही 1 डिग्री सेंटीग्रेड पर आते हैं, इसकी डेंसिटी का क्या चीज हालचाल होगा। देखिए जैसे वह 1 डिग्री, 2 डिग्री, 3 डिग्री पहुंचेंगे, इसकी डेंसिटी किधर बढ़ती जा रही है। देखिए 4 डिग्री पे मैक्सिमम डेंसिटी है, तो जैसे ये 4 डिग्री पर पहुंचेंगे इसकी डेंसिटी हो जाएगी ज्यादा और नीचे ये बैठ जाएंगे और इससे, और ये ऊपर नहीं आएंगे। भाई ये ऊपर ये क्या होता था, ऊपर तो तब आते हैं जब डेंसिटी कम होती है, फ्लोटेशन का रूल हमने पढ़ रखा है। तो 4 डिग्री जब टेम्परेचर पहुंचा घटते घटते, शुरू में तो रहा होगा 20 डिग्री सेंटीग्रेड, टेम्परेचर गिरने लगा तो गिरते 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 4 डिग्री हो गया। तो नीचे 4 डिग्री की डेंसिटी ज्यादा है, तो नीचे 4 डिग्री वाला पानी इकट्ठा हो गया, ऊपर का टेम्परेचर फॉल हो गया 1 2 3। अभी 4 डिग्री वाला पानी ऊपर आने को तैयार नहीं। नॉर्मल सिचुएशन में कोई और लिक्विड होता तो वो ऊपर चला जाता, क्योंकि 4 डिग्री पर उसकी डेंसिटी कम हो जाती है और कम डेंसिटी की वजह से ऊपर चला जाता है, फिर ठंडा होता है, फिर नीचे, ऐसे होता रहता है।
ये ऊपर जाएगा नहीं, तो यहाँ 4 डिग्री का पानी बना रहेगा, क्योंकि 4 डिग्री का डेंसिटी ज्यादा है, सबसे ज्यादा है, सबसे ज्यादा होने की वजह से यहाँ पर 4 डिग्री बना रहेगा। तो यहाँ पर जो मछलियां हैं, पौधे हैं, कुछ भी है, वो अपना जीवन यहाँ पर आराम से व्यतीत करते रहेंगे। और ऊपर जो है बर्फ की एक लेयर बनी रहेगी जिसके ऊपर आप क्रिकेट खेलते रहेंगे। डल झील में जैसे लोग दिखाते हैं, ऊपर आप क्रिकेट खेल रहे हैं और उसके कई फुट नीचे मछलियां अपना जीवन जी रही हैं। ये एक नेचर ने, गॉड गिफ्ट ने वाटर को एक वरदान दिया है, वरना अगर ये पूरी चीज जम जाती तो मछलियां मर जाती, क्योंकि अगर जमी, जमी स्थिति में रहेंगी तो वो कितने, उनको फूड नहीं मिलेगा। एक दिन, दो दिन, चार दिन, पांच दिन, दस दिन, कब कितने दिन जमी रहेंगी और मर जाएंगी, प्लांट्स भी मर जाएंगे, तो पूरा एक्वाटिक लाइफ ही डिस्टर्ब हो जाएगी, खत्म हो जाएगी। और खत्म होने पर उसका हम लोग का इकोसिस्टम है, हम लोग भी इफेक्टेड होने वाले हैं बड़ी जल्दी उससे। तो ये बड़ा कमाल की चीज़ है, आप समझ पाए होंगे, उम्मीद कर रहे हैं, बड़ा इंटरेस्टिंग है ये। तो आप समझ पाए होंगे कि 4 डिग्री सेंटीग्रेड पर मैक्सिमम डेंसिटी होने की वजह से ये बॉटम में ही रह जाता है, 4 डिग्री का पानी ऊपर नहीं जाता और ठंडा भी नहीं होता, क्योंकि ऊपर नहीं जा रहा है इसलिए ठंडा नहीं होगा। <coughs> क्योंकि ऊपर जाने के बाद ही ठंडा हो सकता है, यही एटमॉस्फेयर है जहां ठंडक मौजूद है। आगे चलते हैं बेटा एक कदम और, बहुत आसानी से समझिए, इसमें कोई परेशानी नहीं होती, मजा आ जाएगा। फिजिक्स ऐसी चीज है, अगर आप दिल खोल के पढ़ने के मूड में आ जाएंगे प्यार से, तो बस समझ लीजिए कि हम क्या बोले आपको, आनंद ही आनंद है, इतना इंटरेस्टिंग है। स्पेसिफिक हीट की बात करते हैं, मेरे कहने से कुछ नहीं होगा, कई बच्चों का अपना इंटरेस्ट होता है, वही करते हैं वो। तो specific heat of a substance may be defined as the amount of heat, ये फॉर्मूला लिखा है, required to raise the temperature of unit mass, unit mass of the substance through 1 degree. इसको भी डेल्टा टी को भी 1 डिग्री कर दो और यूनिट मास कर दो, तो डेल्टा क्यू क्या है, हीट रिक्वायरमेंट। तो स्पेसिफिक हीट किसे बोलोगे? स्पेसिफिक हीट उतनी हीट होती है जो कि यूनिट मास का टेम्परेचर 1 डिग्री बढ़ाने के काम में आती है। यही लिखा है यहां पर, इस फॉर्मूले से दिख रहा है। सी क्या है? Specific heat, delta Q upon M into delta T. M को 1, डेल्टा टी 1, डेल्टा क्यू की बात यहां लिख दी, बात खत्म हो गई। तो सीजीएस और बाकी जो यूनिट है वो आप पढ़ ही सकते हैं, याद ही कर लेंगे। तो ये स्पेसिफिक हीट हो गई। एक कदम और आगे चलते हैं, <coughs> मोलर स्पेसिफिक हीट। तो मोलर स्पेसिफिक हीट क्या होती है? वो 1 मोल के लिए काम आती है। The molar specific heat of a substance is defined as the amount of heat required to raise the temperature of 1 mole of the substance through 1 degree. एक मोल सब्सटेंस का एक डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर बढ़ाने के लिए जितना अमाउंट ऑफ हीट चाहिए होगा उसे आप मोलर स्पेसिफिक हीट बोलेंगे। बहुत ही सरल शब्द हैं, बहुत आराम से मजेदार तरीके से तैयारी कर सकते हैं। फॉर्मूला भी बाजू में लिखा है, स्लाइड्स आपके लिए मेहनत से बनाई हैं <coughs> जिसका आप पूरा पूरा फायदा उठा सकते हैं पढ़ाई के लिए। If an amount of heat delta Q is required to raise the temperature of n moles of a substance through delta T temperature, then molar specific heat is given by C is equal to delta Q, n moles के लिए थी तो n से डिवाइड कर दीजिए, into delta T। इस फॉर्मूले को याद रखिए, आपके काफी काम आएगा। मोलर स्पेसिफिक हीट हो गई। बिल्कुल शांति से धीरे धीरे पढ़ते रहिए, दिमाग में घुस ना जाए तो बताएं। <laughs> अब मोलर स्पेसिफिक हीट की ही चर्चा एक कदम और। The CGS unit of molar specific heat is, unit लिखी हुई है, एसआई यूनिट भी लिखी है। The amount of heat required to raise the temperature of n moles of a substance through delta T. अब कितना अमाउंट आपको चाहिए होगा, तो C चाहिए होता है एक मोल के लिए, तो n moles के लिए N C delta T, इसको भी मैंने लिख दिया जैसे बच्चा कहीं से भ्रमित होने की स्थिति में ना रहे, आराम से कैलकुलेशन कर सकते हैं। आगे बात करते हैं हीट कैपेसिटी और थर्मल कैपेसिटी। भाई हीट कैपेसिटी क्या रहा या थर्मल कैपेसिटी क्या रहा, तो इसमें अब देखिए पूरे मास की बात कर दी जाएगी। The heat capacity of a body is defined as the amount of heat required to raise its temperature through 1 degree. अब मास की बात छोड़ दी इन्होंने, उस बॉडी की बात कर रहे हैं, यूनिट मास की बात ही नहीं है, मोल की बात ही नहीं है। अब कह रहे हैं कि जो भी बॉडी हमारे सामने है उसका एक डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर बढ़ाने के लिए जितनी हीट चाहिए बस वही उसका हीट कैपेसिटी है। और heat capacity is equal to mass into specific heat, क्योंकि स्पेसिफिक हीट तो एक यूनिट मास के लिए होती है, एम से मल्टीप्लाई कर दो टोटल निकल आई, क्या बड़ा आसान, S is equal to M C, बात हो गई खत्म। यूनिट जूल पर केल्विन आप जान ही रहे हैं, उसमें कोई स्पेशल बात नहीं है। एक कदम और आगे चलते हैं हम लोग, कैलोरीमीट्री। कैलोरीमीट्री बड़ा इंपॉर्टेंट, कई बच्चे डरते हैं लेकिन बहुत सरल होता है। आप ये, आपको ये समझ में आना चाहिए जो ब्रांचेस हैं फिजिक्स की ये करती क्या हैं। कई बच्चों को यही आइडिया नहीं होता कि जो हम टॉपिक पढ़ रहे हैं वो एक्चुअली टॉपिक करता क्या है। तो अगर आपको यही आइडिया नहीं कि टॉपिक करता क्या है तो पढ़ क्या रहे हैं भाई आप, मतलब क्या पढ़ रहे हैं फिर आप, आप खुद ही अपने आप से सवाल पूछे। The branch of physics that deal with the measurement of heat, दो ही शब्द पढ़ने हैं, मेजरमेंट ऑफ हीट, जिस ब्रांच में आप मेजरमेंट ऑफ हीट कर रहे हैं वो कैलोरीमीट्री कहलाती है। बस इतना ही जान लें तो बहुत है आपके लिए। आगे प्रिंसिपल ऑफ कैलोरीमीट्री और the law of mixtures. Principle भी देखिए बच्चों जैसा है ये एकदम। Heat gained is equal to heat lost. अभी क्या कहते हैं? The principle of calorimetry states that the heat gained by the cold body, जो कोल्ड बॉडी है वो जो हीट गेन्ड करती है must be equal to the heat lost by the hot body. भाई हॉट बॉडी जो हीट देगी, हॉट, ये रही कोल्ड, मान लो किसी चीज से कनेक्ट कर दिया है तो जो हीट ये देगी वही हीट ये लेगी। ये मान के चलने कि कहीं और हीट डिसिपेट नहीं हो रही है। यही प्रिंसिपल ऑफ कैलोरीमीट्री है। कोई पूछे, कहीं लिखने को आए, समझने को आए, यही समझेंगे। Heat gained is equal to heat lost. देखिए कितना भारी प्रिंसिपल है, मुश्किल बहुत है, आप याद ना कर पाएंगे <laughs> है ना। तो ये <laughs> इतना आसान मजेदार चीजें हैं। अब ये एक डायग्राम है, बड़ा सुंदर सा डायग्राम और सरल सा डायग्राम है। रेड कलर लेंगे, इस पे लिखेंगे थोड़ा सा। कैलोरीमीटर क्या होता है, बाजू में बना हुआ है ये। अगर आपके एक्सपेरिमेंट हो पा रहे होंगे तो शायद आपको करने का मौका भी मिलेगा, और नहीं हो पा रहे तो दर्शन ले लीजिए फोटो में। It is a device use for measuring the quantities of heat. Principle आप जानते हैं, हीट गेन्ड हीट लॉस्ट। <coughs> ये देखिए एक, एक आपका कॉपर वेसल रहती है, तांबे का बर्तन है, कॉपर वेसल, ये देखिए नाम बना भी है कॉपर वेसल। कॉपर इसलिए कि बहुत ही बढ़िया कंडक्टर ऑफ हीट होती है। उसके अंदर एक हम लोग दो छेद, एक तो थर्मामीटर लगा होता है टेम्परेचर नापने के लिए, एक स्टेरर रहता है। स्टेरर का मतलब मिलाने के काम आता है, काम आता है, जैसे चाय में चीनी डाल के चम्मच से मिलाते हो ना कि घुल जाए अच्छी तरीके से, इसी तरीके से इस कॉपर वेसल में हम कोई मान लीजिए गर्म पानी थोड़ा डाला, कुछ टेम्परेचर होगा पानी का, उसमें मान लो गर्म बॉल डाल दी, बॉल कॉपर की बॉल डाल दी, एल्युमिनियम की बॉल डाल दी, एक न्यूमेरिकल कराएंगे अभी चार पांच स्लाइड बाद इसका, जिससे आप समझ पाए ज्यादा अच्छे तरीके से इसको। एक एल्युमिनियम की बॉल डाल दी गर्म, तो वो गर्म बॉल इससे अच्छी तरह मिल जाए जो पानी इसके अंदर डाल रखा है, तो स्टेरर से हिला देते हैं। चम्मच ही समझ लो, चम्मच नहीं है लेकिन अब दिखाई पड़ रहा है कैसा है, वो काम वही करता है। हिला दो इसको तो पूरे पानी में मिक्स हो जाएगा प्रॉपर, पूरा पानी पकड़ लेगा।
समझ पाए होंगे आप। और ज़्यादा एग्जाम्पल देंगे तो और समय लगेगा, लेकिन समझने में तो आ ही रही है बात। एग्जाम्पल दे ही दे, मन नहीं मान रहा है। अब आपको न, मुझे नहीं मालूम कि आप, अ, ठंडे, ठंडो दिनों में गर्म पानी से कैसे नहाते हैं। अब कई लोग शावर से नहाते होंगे, कई लोग टैप से पानी भर के नहाते होंगे। मैं टैप से पानी भर के नहाता हूँ। मान लीजिए नीचे ठंडा पानी है, केवल गर्म पानी बिना मिक्सिंग के केवल गर्म पानी अगर डालिए तो गर्म पानी ऊपर रह जाता है काफी हद तक, डेंसिटी कम होती है। नीचे ठंडा पानी काफी रहता, मिक्सिंग नहीं हो पाती, तो आपको मग डाल के हिलाना पड़ता चार बार उसको, जिससे पूरा मिक्सिंग हो जाए, तब टेम्परेचर पता लगता है कि इसका कितना है। ऐसे ही नहाने बैठे तो दो मग्गे बाद गिड़ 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 करने लगेंगे आप, जय सिया राम जय सिया राम। आप समझ पा रहे हैं? <laughs> बड़ा मैंने बड़ा बारीक एग्जाम्पल दे दिया आपको, पता नहीं आप कितना समझ पाए, पता नहीं नहाते भी हो कि नहीं रोज, ये भी डाउटफुल है। जो लोग नहाते हैं वही समझ पाएँगे रोज। <laughs> तो पहली शर्त कि रोज नहाएँ, गर्मी हो या बरसात या जाड़ा हो या तूफान, नहाने की प्रक्रिया चालू रखें, फिर उसके बाद समझ में आएगा एग्जाम्पल ये। खैर मजाक अपनी जगह है। दूसरा, ये ग्लास वूल डालते हैं। जो ग्लास वूल होता है आपने देखा नहीं होगा, मैंने देख रखा है, रुई जैसा रहता है, ग्लास की रुई होती है। ये, ये बहुत ही अच्छा नॉन कंडक्टिंग मटेरियल होता है। इसको इसके चारों तरफ लपेट देते हैं जिससे इसकी हीट कहीं बाहर ना निकल जाए, जो हो उसके अंदर ही हो, बाहर से इसको कट ऑफ कर देते हैं। जो कांड होना है इसके अंदर हो, बाहर से इसका लेना देना कुछ ना हो। और इस चीज को और बचाने के लिए बाहर लकड़ी का डब्बा रहता है, वुडन जैकेट, कि मतलब ग्लास वूल तो लगाए लगाए लकड़ी भी लगा दो, वो भी नॉन कंडक्टर रहती है, सेफगार्ड करती है, तो लकड़ी का डब्बा ले लेते हैं। थर्मामीटर आप बड़ा बड़ा देख ही रहे हैं, स्टेरर देख ही लिए, ये कार्यक्रम इसमें करते हैं। वो न्यूमेरिकल जो कराएँगे उससे आपका प्रोसेस क्लियर हो जाएगा, कैसे इससे क्या काम किया जाता है। स्पेसिफिक हीट भी निकाल लेते हैं, इससे हीट का आदान प्रदान भी निकाल लेते हैं। ठीक, तो ये इसका प्रिंसिपल है जो आप समझ पाए होंगे। <clears throat> Effect of pressure on melting point. तो the melting point of some, some substances expands on melting. कुछ ऐसे सब्सटेंस होते हैं जो एक्सपैंड ऑन मेल्टिंग होते हैं, जैसे कि यहां लिखा है कि paraffin wax, phosphorus, sulphur increases with increase in pressure, increase करते हैं प्रेशर के इंक्रीज करने पर, कुछ होते हैं डिक्रीज करते हैं। While the melting point of substances contracts on melting, जैसे आइस है, कास्ट आयरन है, बिस्मिथ है, ये डिक्रीज करते हैं इंक्रीज इन प्रेशर पे। तो दोनों ही कार्यक्रम इसमें होते हैं आपकी जानकारी के लिए।
Effect of pressure on freezing point of ice, तो फ्रीजिंग पॉइंट ऑफ आइस पे रेगुलेशन एक बड़ी अच्छी प्रक्रिया है, वो भी बताते हैं आपको। The phenomena in which ice melts when pressure is increased and again freezes when pressure is removed is called regulation. Regulation में आपने देखा होगा कि एक अगर बर्फ की सिल्ली आप ले लें, कुछ मैं बनाने की कोशिश करूं इस टाइप से, बर्फ का एक टुकड़ा अगर आप ले लें और उसके ऊपर कोई धागा बांध के लटका दें आप, इसको थोड़ा सा मोटाई भी दे दी जाए, इस तरह से समझें, ये धागा ले लें दूसरे कलर का, रस्सी ले लें और यहां पर आप कोई वेट लटका दें, ऐसे देख पा रहे होंगे शायद, ऐसे। तो आप देखेंगे जब ये प्रेशर पड़ेगा ना, इस ये what is this, this is ice, जब प्रेशर पड़ेगा तो ये धागा इसके अंदर धंस जाएगा। जब ये धागा इसके अंदर धंसेगा, प्रेशर पड़ रहा है तो मेल्ट करेगी आइस, जब ये धंसेगा तो ऊपर धंसने की वजह से ऊपर वाली सरफेस का जहां ये घुस चुका है प्रेशर हट गया, तो प्रेशर हटने की वजह से आइस दोबारा मेल्ट कर जाएगी ऊपर, तो ये धागा अंदर बिल्कुल पिरोया हुआ दिखेगा, ऊपर भी जमा हुआ बर्फ, नीचे भी जमा हुआ धागा बीचों बीच आ जाएगा अंदर बर्फ के। इसी प्रोसेस को रेगुलेशन बोलते हैं। शुरू में धागा डाला, प्रेशर पड़ा तो पिघली बर्फ, ये अंदर चला गया। अब अंदर चला गया तो जहां जहां प्रेशर मारेगा वहां वहां ये आगे बढ़ता जाएगा और इसके ऊपर प्रेशर रिलीज होता जाएगा, तो प्रेशर रिलीज होने की वजह से वहां बर्फ दोबारा जम जाएगी, तो ये अंदर धंस जाएगा। आप देखेंगे ये धागा क्या करेगा, अंदर जम जाएगा। ये थोड़ी देर बाद ये धागा आपको यहां कहीं अंदर मिलेगा, ऐसे अच्छा डायग्राम नहीं बनेगा लेकिन अंदर मिलेगा ये बर्फ के। ये रेगुलेशन की प्रक्रिया है जो आप समझ पाए होंगे, ठीक है। तो जहां प्रेशर पड़ता है वहां बर्फ पिघल जाती है, प्रेशर हटता है, बर्फ फिर से जम जाती है। ये कहानी, इसीलिए बर्फ चिपकती भी है आपस में। दो, एक बर्फ के ऊपर दूसरा बर्फ का टुकड़ा रख दीजिए तो प्रेशर से पिघल जाएगा और फिर चिपक भी, कोई चीज रख दीजिए वो भी चिपक जाती है बर्फ पे। बर्फ पे कोई चीज आप रख देंगे तो जहां प्रेशर खाएगा पिघल जाएगी, फिर थोड़ी देर में प्रेशर कम वम ज्यादा होगा तो वो दोबारा चिपका लेगी उसको। Effect of pressure on the boiling point of a liquid. The boiling point of a liquid increases with the increase in pressure. इसको भी ध्यान रखिए, बॉइलिंग पॉइंट जो है of a liquid increases with increase in pressure. Pressure increase करने से बॉइलिंग पॉइंट इंक्रीज कर जाएगा।
लेटेंट Heat, अब ये कमाल की हीट है भाई साहब। लेटेंट Heat का मतलब होता है, लेटेंट का मतलब गुप्त, छुपा हुआ, तो इसको छुपी हुई हीट हिंदी में बोलते हैं गुप्त ऊष्मा। तो कौन सी गुप्त रहस्य कौन सा है इसके अंदर? गुप्त रहस्य ये है कि नॉर्मली हम लोग जो देखते रहे हैं कि किसी भी चीज को जब हम हीट देते हैं, हीट, तो उसमें अगर कोई मान लीजिए वाटर है, जब हम हीट देते हैं तो इसका टेम्परेचर बढ़ता चला जाता है, टेम्परेचर will rise, temperature बढ़ता है, हम समझते हैं कि भाई हम हीट दे रहे हैं, इसका टेम्परेचर बढ़ रहा है। लेकिन लेटेंट Heat में क्या होता है, ये लेटेंट Heat काम करती है जब हमारा स्टेट का चेंज होता है, change of state. State change होने का मतलब मान लीजिए ये आइस है, ये मेल्ट हो रही है और आइस वाटर बन रहा है, आइस वाटर बन रहा है, या आइस वाटर को हम गर्म कर, वाटर को हम गर्म कर रहे हैं, 100 डिग्री वाटर है, ये वेपर बन रहा है 100 डिग्री का। स्टेट चेंज, वाटर से वेपर, आइस सॉलिड से लिक्विड, सॉलिड से लिक्विड, लिक्विड से वेपर, स्टेट में चेंज। <coughs> जिस समय स्टेट में चेंज होता है, जब आप एनर्जी देते हैं इसको, उस समय इसका टेम्परेचर नहीं बढ़ता है, तो ये हीट जाती कहां है? इसीलिए इसको लेटेंट बोला जाता है, छुपी हुई हीट। क्यों? आप जो इसको हीट दे रहे हैं उससे टेम्परेचर इसका नहीं बढ़ेगा, ये पूरे का पूरा आइस मेल्ट करने में लगा देगी ये, मतलब उस समय उसका कोई टेम्परेचर नहीं बढ़ेगा। जैसे मान लीजिए यहां पर आपने आइस रखा इस बर्तन में और आपने इसको टेम्परेचर देना शुरू किया और आइस का टुकड़ा लिया और आप उसको गरमाने लगे, तो जब ये इसका टेम्परेचर अगर लगाओगे आप ऊपर थर्मामीटर लगा के बैठ जाओ, तो ये जीरो डिग्री ही बना रहेगा जब तक ये पूरी गल नहीं जाएगी, और गलने के बाद पूरा टेम्परेचर बढ़ना शुरू नहीं होगा। तो किसी भी, ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, किसी न्यूमेरिकल में या बात में एक बार में एक ही काम हो सकता है, या तो टेम्परेचर बढ़ जावे या स्टेट में चेंज हो जावे। जब आपका टेम्परेचर बढ़ता है तो फॉर्मूला लगता है एम एस डेल्टा टी, मतलब किसी बॉडी का टेम्परेचर बदल रहा है तो टेम्परेचर चेंज में, और जब स्टेट में चेंज होता है तो फॉर्मूला लगता है एम एल, स्टेट चेंज।
दोनों घटनाएं एक साथ नहीं हो सकती, दोनों में से एक ही हो सकती हैं। ये मैथमेटिक्स की भाषा में बोथ आर म्यूचुअली एक्सक्लूसिव, प्रोबेबिलिटी की भाषा में, पता नहीं कोई है, अच्छा फिजिक्स चल रही है, पढ़े तो होंगे प्रोबेबिलिटी। मैथमेटिक्स की भाषा में both are mutually exclusive events, मतलब बोथ, सरल भाषा बात कर रहा हूं, both can not happen simultaneously. बात समझ में आई होगी, एक बार में एक ही घटना होगी, या तो ये काम होगा नंबर वन या नंबर टू, दोनों एक साथ नहीं होगा कभी। या तो स्टेट ही बदल जावे या टेम्परेचर ही बढ़ जावे। जहां जो घटना हो रही होगी उसके हिसाब से फॉर्मूला लगा के निकाल लेंगे कितनी, कितना हीट वो खा रहा है। उम्मीद है समझ पाए होंगे आप। तो लिखा the amount of heat required to change the state, देखिए चेंज द स्टेट लिखा है, of unit mass of substance at a constant temperature and pressure is called latent heat of the substance. Q is equal to M L, ये फॉर्मूला लेटेंट हीट L को बोलते हैं। और ये बाकी बातें आप समझ गए, मैंने थोड़ा डिटेल्ड करके बता भी दिया है। Latent heat of fusion vaporization मैंने आपको बताया। तो लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन क्या हो जाएगा, देखिए लिखा the amount of heat required to change the state of unit mass of substance from solid to liquid. किसी भी चीज को सॉलिड से लिक्विड कर रहे हैं या लिक्विड से, and its melting point is called latent heat of fusion और लेटेंट हीट ऑफ मेल्टिंग। तो सॉलिड से आप लिक्विड कर रहे हैं तो लेटेंट हीट ऑफ मेल्टिंग हो जाएगी। और इसी तरीके से दूसरे में क्या है, liquid to vapour, liquid to vapour. इसका वाइस वर्सा भी हो सकता है, लिक्विड से सॉलिड भी बना सकते हैं आप, तो भी चेंज ऑफ स्टेट है। और इसमें भी यही काम हो सकता है, वेपर से लिक्विड, ये भी चेंज ऑफ स्टेट है। तो कार्यक्रम वही रहेगा, जो एल इसमें लगा वही एल इसमें लगेगा, आदान प्रदान। ये कहानी समझ गए होंगे, इसमें थोड़ा ध्यानपूर्वक समझेंगे तो। एक कदम और आगे बढ़ते हैं। अच्छा ये, अच्छा ये जो मैं बात कर रहा था कि <coughs> कैलोरीमीट्री का जो ये एक एग्जाम्पल है वो आपके सामने है, वो मैं करके आपको दिखाता हूं, जिससे आपको अंदाजा लग जाए कि कैलोरीमीट्री का सवाल कैसे किया जाता है और क्या करता है। इसमें हम लोग निकाल रहे हैं calculate the specific heat of the aluminium. तो स्पेसिफिक हीट निकालने की प्रक्रिया है इसमें। सवाल पढ़ता हूं, समझाता हूं आपको।
A sphere of aluminium of 0.04 kilogram is placed into for sufficient time in vessel containing boiling water. कहीं पर थोड़ा सा मैं आपको अंदाजा देखता हूं, किसी बॉइलिंग वाटर में कोई वेसल होगी, इस बॉइलिंग वाटर में आपने एक एल्युमिनियम का, ये एल्युमिनियम की कोई बॉल है जिसका मास था उसको रखा है। अब बॉइलिंग वाटर में जब आप रखोगे तो इसका जो टेम्परेचर शुरुआत का कितना आ जाएगा, 100 डिग्री सेंटीग्रेड। बॉइलिंग वाटर का टेम्परेचर 100 डिग्री होता है। तो मास ऑफ एल्युमिनियम बॉल वो है 0.047 केजी। साथ में टेम्परेचर की बात कर लें अगर हम लोग, तो टेम्परेचर कितना है, वो टेम्परेचर है 100 डिग्री सेंटीग्रेड। अभी मैं लिखता जाता हूं, आपको दिखाऊंगा। Sufficient time in vessel containing boiling water so that the sphere is at 100 degree centigrade. यहां तक इन्होंने बात पूरी कंप्लीट कर दी है। It is then immediately transferred to 0.17 kilogram copper calorimeter. अभी जो कैलोरीमीटर उन्होंने पढ़ा था, उस कैलोरीमीटर का कॉपर का एक डब्बा था ना, आपने देखा होगा ऐसे कैलोरीमीटर था, कॉपर वेसल। इस कॉपर वेसल में, और यहां पर एक थर्मामीटर लगा था, उसके फोटो सहित बना रहा हूं जैसे आप फील कर सकें। ये एक अजीब सा थर्मामीटर है, स्टेरर वगैरह भी इसमें डाल देते हैं आपको फील कराने के लिए। और इसका जो मास था वो मास दे रखा है कॉपर वेसल का 0.14 केजी है। इसके अंदर पानी भी भरा है, containing 0.25 kilogram of water. हम लोग धीरे धीरे करेंगे सवाल, लेकिन एक एक बात पूरी समझ के करेंगे। इसके अंदर वाटर था और वाटर जो था वो कितना था, मास ऑफ वाटर 0.25 किलोग्राम, और उसका टेम्परेचर भी है 20 degree centigrade. Temperature of water लिख रहा हूं 20 degree centigrade. The temperature of water rises and attains a steady state at 23 degree centigrade. इस कॉपर वायल को इसमें डाला गया है, मैं येलो कलर ले लेता हूं, वहां से निकाला और इमीडिएटली इसके अंदर डाला अब बॉल को।
जब आपने इस बॉल को इसमें डाला था तो 100 डिग्री की थी बॉल, तो टी, टी वन से ये आप ये जो इसकी दूसरी जो टी डब्ल्यू वन से ये टी डब्ल्यू टू क्या हो गया, 23 डिग्री सेंटीग्रेड इसका टेम्परेचर बढ़ गया था। पहले टेम्परेचर था वाटर का 20 डिग्री सेंटीग्रेड, बाद में 23 डिग्री हो गया। ये कार्यक्रम इसका हुआ और इसका टेम्परेचर 23 हुआ तो ये कॉपर भी था, कॉपर का भी 23 ही हुआ और तो कुछ हुआ ही नहीं। इसका भी टेम्परेचर कितना हो गया बाद में, शुरू में 20 डिग्री था और बाद में T C you copper 2 लिख देता हूं, इसका हो गया 23, क्योंकि जितना पानी का होगा उतना ही ये ट्रेंड करेगा। सारे फिगर आ चुके हैं। Specific heat capacity of aluminium निकालना है। अब देखिए सारी फिगर आप कितना सरल है। हीट देने वाला और लेने वाला बराबर करना है। देने वाली ये बॉल है, लेने वाले दो आइटम, एक पानी और ये वेसल। वेसल में ये सब डब्बा बॉय बना दो, वुडन बॉक्स था वगैरह वगैरह, समझ गए होंगे। तो प्रिंसिपल क्या है, देने वाला लेने वाला। मैं यहां लिखता हूं heat, heat lost is equal to heat gained, यही इसका प्रिंसिपल होता है। तो हीट, हीट लॉस कितने की, लॉस्ट कितने की है इस कॉपर बॉल ने, वो लिख लेते हैं पहले। तो इसकी हीट लॉस का फॉर्मूला क्या रहेगा, मास ऑफ कॉपर बॉल और, uh, सी ऑफ कॉपर क्या है वो देख लेंगे, अभी इसमें नहीं दिया तो इस्तेमाल करेंगे। कॉपर बॉल की वैल्यू ले लेते हैं, which is C of copper, aluminium है शायद, एल्युमिनियम की बॉल है ये, तो ये L, C of mass of aluminium ball and C of aluminium into delta T. तो डेल्टा टी कितना आया, शुरू में ये बॉल थी 100 डिग्री पर, एल्युमिनियम 1, बाद में इसकी हालचाल क्या रहा, ये पानी के बराबर ही टेम्परेचर अचीव किया है इसने, यानी 23 डिग्री सेंटीग्रेड अचीव किया है। तो 100 माइनस 23, समझ पाए होंगे, 100 माइनस 23 डिग्री 77 आ जाएगा। ये तो हो गया M S delta T, M C delta T. ये फॉर्मूला क्या है, एम सी डेल्टा टी, ये फॉर्मूला लगा यहां। हीट गेन्ड, तो पहले के लिए मैं लगाता हूं किसके लिए, वाटर के लिए। तो वाटर कितना था इसमें, मास ऑफ वाटर इनटू जो स्पेसिफिक हीट ऑफ वाटर लगाएंगे आप, सी डब्ल्यू ऑफ वाटर, देखते हैं कितना क्या है, और फिर डेल्टा टी। तो डेल्टा टी की वैल्यू कितनी हो गई यहां पर, ये 23 में 3 गया, प्लस दूसरा हीट गेन किसने किया, कॉपर ने। तो कॉपर में धीरे धीरे कर रहा हूं, एकदम सहूलियत से सीखिए। कॉपर की बात करते हैं तो मास ऑफ कॉपर, फिर सी डब्ल्यू ऑफ कॉपर और फिर डेल्टा टी, इसके लिए भी वही हो जाएगा तेईस माइनस तीन। ये एक्सप्रेशन बना, इसको हमको सॉल्व करना है। एकदम आराम से सीखिए, ये सीख जाएंगे तो बढ़िया सवाल अच्छे अच्छे निकाल लेंगे। एक कदम और आगे चलते हैं, मास ऑफ एल्युमिनियम की बात करते हैं, zero point zero four seven दे रखा था, सी एल्युमिनियम निकालना है, ये रही 77। मास ऑफ वाटर जो कि दे रखा था 0.25 किलोग्राम, फिर सी डब्ल्यू की बात करते हैं, सी डब्ल्यू को, अ, four point one eight into ten की पावर थ्री रख देते हैं, और साथ में ये रहा यहां पर 23 के बाद 20 था, ये 3 बचेगा यहां, तेईस माइनस बीस इंटू थ्री, फिर मास ऑफ कॉपर 0.14 और सी ऑफ कॉपर 0.386 इंटू टेन की पावर थ्री। सॉल्व सॉल्व करना रह जाता है बेटा, यहां ध्यान से देखिए, सॉल्व सॉल्व करना रह जाएगा। ये स्पेसिफिक हीट ऑफ वाटर है 4.18 इंटू टेन की पावर थ्री जो रखा है। आगे बात करते हैं, इसको जब सॉल्व करोगे आप तो सी एल्युमिनियम यहां से क्या निकल के आएगी, आएगी 0.911 किलो जूल पर किलोग्राम पर केल्विन। ये इसका आंसर निकल आएगा। कैसे करना है आप समझ गए होंगे। इस तरह से ये फंडा लगाते हुए आप सवाल को कर सकते हैं। कैलोरीमेट्री का सवाल आए, मैंने पूरा डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन करके आपको समझाने का पूरा प्रयास किया है।
इस तरह से ही सवाल लगेगा। और ऐसा करना का आप, आपको आ गया तो क्या कहना, आराम से कर सकते हैं। और इसका पीडीएफ भी आपको मिल जाएगा, मैं ऊपर भी कर देता हूँ एक बार, कोई बच्चा स्क्रीनशॉट लेके ही काम चलाना चाह रहा तो वो भी आगे बढ़ता रहे। खैर <coughs> आगे चलते हैं अगले स्लाइड के ऊपर। आगे समझते हैं modes of transfer of heat की बात करते हैं। कंडक्शन, कन्वेक्शन एंड रेडिएशन। जो हीट एक जगह से दूसरी जगह थर्मल कंडक्शन कैसे करती, पहुंचती कैसे है, एक जगह से दूसरी जगह हीट पहुंचेगी कैसे, तीन तरीके। कंडक्शन में क्या होगा, थर्मल कंडक्शन में बेटा it is a process in which heat is transmitted from one part of a body to another at a lower temperature through molecular collisions without any actual flow of matter. इसमें एक्चुअल फ्लो ऑफ मैटर नहीं होता, कोलिजन से ही काम होता है। आप इसको फील किए होंगे, जैसे कि आप <clears throat> गैस बर्नर पर कोई मान लीजिए स्टोव, <clears throat> कोई चाय वाय का पतीला चढ़ाए हुए हैं चाय बनने के लिए, और इसका जो हैंडल लगा होता है बेटा, आप देखते होंगे कि जब ये बर्नर ऑन होता है तो यहां पर इसका जो हैंडल है ये भी गर्म हो जाता है। यहाँ पे लकड़ी या प्लास्टिक का कोई लगा होता है, आप अगर इसको पकड़ लेंगे हाथ से तो आप जल जाएंगे अपने हाथ में। ये क्यों हो जाता है? तो ये इसलिए हो जाता है क्योंकि ये एक थर्मल कंडक्शन है, क्योंकि थर्मल कोलिजन्स की वजह से यहां पर हीट पहुंच जाती है, एक्चुअल ट्रांसफर ऑफ मॉलिक्यूल्स नहीं होता। मॉलिक्यूल्स, यहां के मॉलिक्यूल पहुंचते नहीं है, यहां मॉलिक्यूल जाते नहीं है, एक्चुअल कोलिजन्स एक दूसरे को टक्कर मार के एनर्जी ट्रांसफर करते जाते हैं। तो मॉलिक्यूलर कोलिजन्स होता है, एक्चुअल ट्रांसफर नहीं होता। तो थर्मल कंडक्शन इस तरीके से होता है, ये जो इसके अंदर कहानी बोली गई है। <coughs> स्टेडी स्टेट वेरिएबल स्टेट की बात की जा रही है। वेरिएबल स्टेट क्या होता है? In this state the temperature of every cross section of the rod, कोई रॉड ले लीजिए आप, इसके एक तरफ आप समझ लीजिए हॉट एंड है, एक, एक आग लगा देते हैं, और एक तरफ कुछ नहीं है तो ये हॉट एंड है और ये कोल्ड एंड बोल देते हैं। यहां के कोई भी क्रॉस सेक्शन को कट करेंगे, अगर आप कोई भी क्रॉस सेक्शन को कट करेंगे तो यहां पर आपको इसके क्रॉस सेक्शन पे टेम्परेचर बढ़ता हुआ दिखेगा।
In this state the temperature of every cross section of the rod, यहां काटे यहां काटे कहीं काटे, goes on increasing with time. जैसे जैसे आप हीट दिए जा रहे हैं, यहां का टेम्परेचर पता लगा पहले शुरू में 10 डिग्री था, थोड़ी देर बाद ये बढ़ के 20 डिग्री हो गया, फिर 25 डिग्री हो गया, ऐसे बढ़ता हुआ दिखेगा, या इसका भी बढ़ेगा। ये इससे दूर है तो शुरू में 5 डिग्री था, तो फिर 7 डिग्री 8 डिग्री हो जाएगा, फिर कुछ और हो जाएगा। तो इसे बोलते हैं वेरिएबल स्टेट। जब ये स्टेडी स्टेट पहुंच जाता है, यही सिचुएशन में क्या होता है कि आप कहीं से भी क्रॉस सेक्शन ले लें, इस क्रॉस सेक्शन को काटेंगे तो अगर इसका टेम्परेचर 10 डिग्री सेंटीग्रेड है तो इसका टेम्परेचर 10 डिग्री ही बना रहेगा। इस वाले एंड को काटेंगे, अगर इसका दस डिग्री, 5 डिग्री है तो ये 5 डिग्री ही रहेगा। एक ही रॉड में इसका 10 इसका 5 हो सकता है अलग अलग क्रॉस सेक्शन का, लेकिन ये 10 वाला 10 ही रहेगा, ये 5 वाला 5 ही रहेगा, ये बदलेगा नहीं। हर, हर क्रॉस सेक्शन का अलग अलग टेम्परेचर हो सकता है, लेकिन जिसका जो होगा वो बना रहेगा, इसलिए उसको बोलते हैं स्टेडी स्टेट। जो क्रॉस सेक्शन पे टेम्परेचर है वो बना रहेगा, अलग अलग क्रॉस सेक्शन के अलग अलग टेम्परेचर हो सकते हैं, होंगे। This state of the rod when temperature of every cross section of the rod becomes constant, ये बिकम्स कांस्टेंट, 10 डिग्री का मतलब 10 degree, and there is no further absorption, कोई हीट एब्जॉर्ब नहीं होगी। यहां पर अगर आप हीट दे रहे हैं तो वो पास हो जाएगी, अब ये एब्जॉर्ब नहीं करेगा। Of heat in any part is called steady state. ध्यान ये रखना है, 10 डिग्री इस वाले क्रॉस सेक्शन का है, हर क्रॉस सेक्शन का 10 नहीं करना है, ठीक। इन स्टेडी स्टेट कुछ खास बातें हैं जो हमें ध्यान रखनी चाहिए, वो मैं बता देता हूं। The temperature of two different parts of the rods are different, but the temperature of each part remains constant. ये बात मैंने समझा दी थी यहां पर, हर पार्ट की अलग-अलग होगी, ईच पार्ट का सेम होगा, यही बात उन्होंने पहले में लिखी है। Every transverse section of the rod is an isothermal surface. ये आइसोथर्मल सरफेस हो गई क्योंकि यहां पर जितने भी पॉइंट्स हैं सबका टेम्परेचर कितना है बच्चों, 10 डिग्री का मतलब 10 डिग्री सेंटीग्रेड। तो ये कैसी सरफेस हो गई, क्योंकि सबका टेम्परेचर एक है इसलिए वो सरफेस हो गई आइसोथर्मल सरफेस। कितना सरल है ये सब बताओ, बस बारीकी से समझना ही तो है। आगे समझते हैं। The temperature decreases as we move away from the hot end. हमें मालूम है ये हॉट, यहां पर आग जलाई हुई हॉट एंड है, तो इधर से इधर बढ़ोगे तो टेम्परेचर घटना ही है। यहां 10 डिग्री है तो यहां 7 है, यहां 5 है, या कुछ और होगा। हॉट से कोल्ड की तरफ बढ़ोगे तो टेम्परेचर का फॉल तो होना ही है।
The quantity of heat flowing per second through every cross section is constant. जो हीट फ्लो हो रही होगी स्टेडी स्टेट में पर सेकंड, पर सेकंड वो हर क्रॉस सेक्शन पर सेम होगी। The rate of flow of heat will be constant. <clears throat> ये बात इसके अंदर और समझ में आती है। आगे बात समझते हैं और बेटा, टेम्परेचर ग्रेडियंट किसे कहते हैं, ये लिखा हुआ है, ये मैं भी समझ लेना चाहिए। The rate of change of temperature with distance in the direction of flow of heat. In the direction का मतलब ही वही हो गया, अगर यहां मैंने कुछ हॉट जला रखा है, हॉट एंड है, this is hot end, this is cold end, तो हीट का फ्लो किस तरफ है? हीट का फ्लो इस तरफ है, क्यू इस तरफ जा रही है हीट। तो इस समय the rate of change of temperature with distance, अगर यहां का मैं T1 ले लूं टेम्परेचर और यहां का T2 ले लूं, तो मैं T1 minus T2 और इसके बीच का डिस्टेंस अगर x ले लूं, तो T1 upon T2 is equal to x को क्या बोलोगे? टेम्परेचर ग्रेडियंट। और काफी छोटे में जब ये रहता है कैलकुलस वाले पार्ट में, तो dt upon dx भी कहा जाता है। तो in the, in the direction of flow of heat, in the direction of flow of heat is called temperature gradient, T1 minus T2 upon x, जो मैंने समझाया आपको, dt upon dx। बिल्कुल आसान बातें हैं, कहीं से कोई दिक्कत होने वाली है नहीं। आपको ये मेहनत पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और Arvind Academy चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। ऐसे ही वीडियो आपको मिलते रहेंगे। और बेल नोटिफिकेशन को क्लिक करके, ऑल क्लिक करके ऑन कीजिए, क्लिक कीजिए, जिससे आपको नोटिफिकेशन मिलते रहें। इसकी प्लेलिस्ट बना दूंगा होम पेज पे, तो आप Arvind Academy सर्च, सर्च करके होम पेज विजिट कर लीजिएगा, तो आपको एक जगह वीडियो मिल जाएंगे। आगे बात करते हैं थर्मल कंडक्टिविटी की। तो थर्मल कंडक्टिविटी में देखिए, the amount of heat that flows in time t across the opposite faces of a slab of thickness x, ये स्लैब ऑफ थिकनेस x है, and cross section area A, ये क्रॉस सेक्शन एरिया देखिए ए लिखा हुआ है यहां पर, इसमें आपको हीट फ्लो हो रही है हॉट फेस से कोल्ड फेस की तरफ। इन स्टेडी स्टेट हम क्या लिख सकते हैं, Q is equal to K T one minus T two upon X into T, ये T time में हो रही है। तो amount of heat flows in time T, cross section area A हो गया, X हो गया जो बीच का डिस्टेंस है, और K है क्या, कोफिशिएंट ऑफ थर्मल कंडक्टिविटी।
Q क्या है? अमाउंट ऑफ हीट, तो इसे हम बोलते हैं थर्मल कंडक्टिविटी के, और ये फॉर्मूला हमारे लिए वैलिड है, इसका इस्तेमाल भी करेंगे। अभी एक दो न्यूमेरिकल भी इस पे करके दूंगा आपको मैं, तो ये फॉर्मूला आपके जहन में, दिमाग में होना चाहिए। अब इसी की, इसी का डेफिनेशन है, कई बार आपसे के का डेफिनेशन पूछ लेते हैं, the coefficient of thermal conductivity K के बारे में बताइए। सब कुछ वन कर दो, क्यू बराबर के हो जाएगा। तो K of a thermal conductive, coefficient of thermal conductivity K of material may be defined as the quantity of heat, K और क्यू बराबर हो जाएगा जब area of cross section one हो जाए, टेम्परेचर डिफरेंस वन हो जाए, एक सेकंड की बात करो और बीच का गैप भी वन हो जाए, तो that flows per unit time T one कर दिया थ्रू ए यूनिट क्यूब। जैसे ही यूनिट क्यूब करेंगे ए और एक्स दोनों वन हो जाएगा, क्यूब में तो सब कुछ वन होता है। Of the material when it opposite phases are kept at a temperature difference of one degree, T one minus T two को भी वन कर दिया, हो गया Q is equal to K, बात खत्म। ये उसकी कुछ यूनिट और डायमेंशन लिखी है जिसे आप अपने लिए याद करने के लिए इस्तेमाल कर सकते हो। बहुत आसानी से इसका कोफिशिएंट ऑफ थर्मल कंडक्टिविटी इस्तेमाल की जा सकती है। हीट करंट की बात करते हैं। If the area of cross section is not uniform, मान लीजिए एरिया ऑफ जो क्रॉस सेक्शन है वो यूनिफॉर्म नहीं है और स्टेडी स्टेट रीच आउट नहीं हुई है, तो उस समय सारी चीजें कैलकुलेटिव कैलकुलस के फॉर्म में आ जाती हैं, तो हम उसको लगा पाते हैं। तो कैलकुलस के फॉर्म में क्या है, ये हीट करंट है। देखिए हीट करंट को हम H को लिख लेते हैं D Q upon D T minus K D T upon D X, ये हम लगा सकते हैं कैलकुलस के फॉर्म में, आराम से ये लगा दीजिए, काम बन जाएगा। थर्मल रेजिस्टेंस की बात करें तो थर्मल रेजिस्टेंस क्या होता है, R H delta T upon H, H वही हीट करंट है, या इसको याद कर लीजिए डेल्टा एक्स अपॉन के, ये क्या, this is the resistance, thermal resistance. Hence greater the coefficient of thermal conductivity, अगर के हमारा ज्यादा हुआ of a material smaller is the thermal resistance, के ज्यादा होने पे आर हमारा कम हो जाएगा। इस फॉर्मूले को आप याद रख सकते हैं, जरूरत पड़ने पे इसका इस्तेमाल बखूबी किया जा सकता है। कुछ एप्लीकेशंस हैं, applications of conductivity in daily life. In winter a metallic handle appears colder than a wooden door. Metallic में क्योंकि उसका के हमारा बड़ा होता है तो ठंडा हो जाता है जल्दी, हम लकड़ी लगाते हैं <clears throat> जिससे कि वो नॉन कंडक्टिंग होती है और वो ठंडी नहीं होती।
के का मामला है इसमें सारा, ठीक। Cooking utensils are provided with wooden handles, वही बात वहां पे जाती है कि जो वुडन हैंडल्स हैं वो अलाउ नहीं करते हीट को कि हमारे हैंड से वहां जो यूटेंसिल है वहां से हीट हमारे तक पहुंचे, तो हमें वो आराम से हम उसको पकड़ सकते हैं। भाई यूटेंसिल्स का मतलब जिसे चाय बना रहे हो उसमें हत्था लकड़ी का लगा है, प्लास्टिक का लगा है तो आप पकड़ पाएंगे, नहीं लगा है तो मुसीबत है। ए न्यू क्विल्ट, क्विल्ट मतलब रजाई, is warmer than a old quilt. नई क्विल्ट में क्या होता है कि धुनी हुई रुई होती है तो फूली रहती है, तो अंदर एयर ट्रैपिंग अच्छी हो जाती है, एयर भर जाती है ज्यादा, एयर नॉन कंडक्टर होती है, नॉन कंडक्टर की वजह से आपकी हीट आपकी बॉडी में ही रहती, बाहर नहीं निकलती, तो आपको गर्मी अच्छी लगती है। जैसे जैसे रुई पिचकती जाती है उसकी एयर ट्रैपिंग कैपेसिटी घटती जाती है, तो आपसे निकलने वाली जो गर्मी है उसको कम रोक पाती है और वो धीरे धीरे पंचर हो जाती है। तो दो चार साल के बाद या जैसा आप इस्तेमाल करते हैं आपको रुई को धुनाने की जरूरत पड़ती है। सुनते होंगे रजाई बनाने के लिए फिर धुना दीजिए और रुई मिला दीजिए। Bird swells their feathers in winter. आपने जाड़ों में देखे होंगे कि जो पक्षियां होते हैं वो अपने फेदर्स को फुला लेते हैं ऐसे करके, कई बार आपको दिखेंगे ठंडक में। क्यों? क्योंकि फेदर्स को फुला लेने पर वो उनके एयर ट्रैप्स बना लेते हैं, हवा भर लेते हैं। हवा क्या करती है, नॉन कंडक्टर होती है हीट की, तो उनकी जो ऊष्मा है ग, ग, अपने बॉडी की जो हीट है वो बाहर नहीं जा पाती, उससे उनको गर्मी लगती है और वो मतलब हीट बाहर नहीं जा पाती तो वो ठंडक नहीं महसूस करते हैं, कम महसूस करते हैं ठंडक, ये फायदा होता है। तो ये कार्यक्रम करते हैं वो। तो ये एप्लीकेशन भी हो गए साहब। अब ये कुछ एक दो न्यूमेरिकल्स है जिसको मैं करके दिखाता हूं, जिससे आपको अच्छा फील भी मिल जाएगा। अब यहां पर देखते हैं, लिखा है two metal cubes A and B, ये दो मेटल क्यूब्स हैं। ये देखिए ए एक मेटल क्यूब है और दूसरा एक मेटल क्यूब बी है। Of same size are arranged as shown in the figure. The extreme ends of the combination are maintained at the incident temperatures. A वाले को 100 डिग्री पे लगा रखा है और बी वाले को 0 डिग्री सेंटीग्रेड पे लगा रखा है। The arrangement is thermally insulated. ये थर्मली इंसुलेटेड है, यानी बाहर से कोई भी चीज, कोई हीट ना आवेगी, ना अंदर से हीट कोई बाहर जावेगी। The coefficients of thermal conductivity of A and B are 300 watt पर वगैरह वगैरह यूनिट्स में, और ये दो तीन सौ है, दो सौ है रिस्पेक्टिवली।
After steady state is reached, steady state मिल गई है, what will be the temperature T of the interface. Interface का मतलब ये है, इसका टेम्परेचर कितना है जहां पे एक दोनों लोग मिले हैं। मान लेते हैं इस इंटरफेस का टेम्परेचर हमारा टी है, T is the temperature of the interface, और इसको निकालने की कोशिश करते हैं। तो इन स्टेडी स्टेट हम क्या फॉर्मूला लिखा सकते हैं कि rate of flow of heat through cube A, rate of flow A से जितना रहेगा वही रेट ऑफ फ्लो बी से जितना रहेगा स्टेडी स्टेट में। तो rate of flow of heat through A is equal to rate of flow of heat through B. दोनों का rate of flow of heat same रहने वाला है। <coughs> फॉर्मूला यूज करते हैं, जो फॉर्मूला था पहले वाले का थर्मल कंडक्टिविटी के वन ले लेते हैं, K one into A hundred minus T, hundred minus T upon यहां से यहां तक की डिस्टेंस ले लेते हैं एक्स, और ये सेंटर में लगा हुआ है मिड में, और दूसरा है के टू ए, यहां से टी पकड़ा वो जीरो है, तो T minus zero upon X. ध्यान से देखो, एक्स और एक्स तो हो गए कैंसिल, ए से ए हो गया कैंसिल, और इसको सॉल्व कर लेते हैं। अब सॉल्व करेंगे तो वैल्यू क्या आएगी, के वन की वैल्यू रख दो तीन सौ, हंड्रेड माइनस टी दो सौ, और ये तो केवल टी ही रह गई। ये वैल्यू यहां आते हुए लग रही है, दो से भी काट दीजिए अगर आप, तो दो जीरो ये कट गए, दो जीरो ये कट गए, ये बचा तीन सौ माइनस तीन टी बराबर दो टी, पांच टी बराबर पांच टी बराबर तीन सौ, यानी बात करें टी बराबर तो सिक्सटी डिग्री सेंटीग्रेड। यही आपका आंसर है, ये दिस इज योर आंसर, ये आंसर निकल आया देखिए आपका। इस तरीके से क्वेश्चन आप कर सकते हैं बिल्कुल आसानी से, कोई प्रॉब्लम इसमें नहीं है। तो ये क्वेश्चन हो जाता है। चलेंगे अगले क्वेश्चन पर। एक क्वेश्चन और आपके लिए है, ये देखिए, जिससे आप बातों को अच्छी तरह समझ पावें।
क्वेश्चन समझने के लिए पहले इधर समझते हैं। What is the temperature of the steel copper junction? ये देखिए, ये, ये स्टील है, स्टील है इतना, और ये बाजू वाला यहां से कॉपर है, तो ये स्टील कॉपर जंक्शन ये है। तो what is the temperature of the steel copper junction in the steady state of the system shown in the figure? ये स्टेडी स्टेट की कहानी है। Length of the steel rod 15 centimetre, length of the copper rod 10 centimetre, temperature of the furnace 300 degree centigrade, ये 300 डिग्री है, ये फर्नेस है 300 डिग्री सेंटीग्रेड पर, आइस बॉक्स है 0 डिग्री सेंटीग्रेड पर। Temperature of the other end 0 degree centigrade. The area of cross section of the steel rod is twice that the copper rod. ये इसका area of cross section copper rod से डबल है। थर्मल कंडक्टिविटी स्टील की और कॉपर की दे रखी है। स्टेडी स्टेट में रेट ऑफ फ्लो बराबर होगा। In steady state, in steady state वही rate of flow heat will be same. तो जितना रेट ऑफ फ्लो इधर स्टील में है वही उतना कॉपर में होगा, ये तो हम लोग समझ ही चुके हैं। Rate of flow of heat will be same in steel and copper. अब उसको देखते हुए K one A one cross section ले लिया है, 300 माइनस टी, ये 300 है, ये टी है, यहां पर इस जंक्शन को हम लोगों ने टी मान लिया है टेम्परेचर को। This is the temperature T upon distance मानिए बीच में, इसलिए एक्स वन, दूसरी K two A two T minus zero, ये टी है minus zero upon X two. आगे चलते हैं, यहां पर <clears throat> जो क्रॉस सेक्शन दे रखा है, कुछ वैल्यू क्या करती है यहां पर अभी देखते हैं। तो ये वैल्यू हम लिख सकते हैं 300 माइनस टी अपॉन टी ऐसे, और अगली वैल्यू क्या लिख सकते हैं K two upon K one into A two upon A one into X one upon X two. इस तरह से वैल्यू लिखी जा सकती है। अब यहां पर देखिए K two upon K one ये हो गई three eighty five upon fifty point two, fifty point two. Area of cross section A two upon A two, A two upon A one, double की बात थी तो one upon two, A one double था ऊपर वाले का, और X one upon X two का पंद्रह सेंटीमीटर और दस centimetre. X one X two की वैल्यू लेंथ दे रखी थी तो लेंथ के हिसाब से दे रखा है। इसको आप सॉल्व कर लीजिए, वैल्यू आ जाएगी फाइव पॉइंट सेवन फाइव। अब इसको ये वैल्यू आपकी बन गई three hundred minus T upon T is equal to five point seven five. यहां से आप सॉल्व करेंगे तो टी की वैल्यू आएगी forty four point four degree centigrade. This is your answer. इस तरह से आप इन सवालों को सॉल्व कर सकते हैं। ऐसे सवालों को सॉल्व करना अगर आपने सीख लिया तो आपको बहुत ही बेहतर तरीके से चीजें आ जाएंगी और आप कहीं भी दिक्कत महसूस नहीं करेंगे। उम्मीद है आपको ये काफी अच्छे से आया होगा। चलेंगे आगे, आइए चलते हैं अगले टॉपिक पर। अगली बात करते हैं कन्वेक्शन पर। अब कन्वेक्शन करंट से कन्वेक्शन क्या होता है? It is the process by which heat flows from the region of higher temperature, ज्यादा टेम्परेचर से रीजन ऑफ लोअर टेम्परेचर की तरफ by actual movements of the material particles इसमें काम होता है। जैसे कि आप चाय बनाने के लिए पानी गर्म पानी रखते हैं, वो खौलता है, तो पानी में नीचे जो मॉलिक्यूल्स होते हैं वो गर्म होकर ऊपर जाते हैं, डेंसिटी कम हो जाती है उनकी, फिर वो नीचे आते हैं, नीचे वाले ऊपर जाते रहते हैं, ऊपर वाले नीचे आते रहते हैं, और इस तरह से सर्कुलेशन होता है जो ये बनाया है। तो actual movement of particles, actual movement of molecules इसके अंदर होता है कन्वेक्शन करंट में। तो ये कन्वेक्शन करंट बन जाती है, जैसा आप देख पा रहे होंगे। जैसे फर्नेस लगाई तो यहाँ पानी गर्म होगा तो ये इस तरह से जाएगा ऊपर और कन्वेक्शन करंट आपकी बनती चली जाएगी। तो यहाँ पर एक्चुअल मूवमेंट होता है, that is the convection. पहले वाले में कंडक्शन में एक्चुअल मूवमेंट ऑफ मॉलिक्यूल्स नहीं होता था। ये क्या पढ़ रहे हैं? Modes of transfer of heat. Thermal जो कंडक्टिविटी है, ये, ये जो थर्मल हीट है, ये कैसे, उसके मोड्स क्या हैं एक जगह से दूसरे जगह जाने के। एक तरीका है कंडक्शन वाला मेथड, एक कन्वेक्शन, एक और पढ़ेंगे हम लोग अभी। दूसरी बात देखते हैं कि नेचुरल कन्वेक्शन क्या होता है और फोर्स कन्वेक्शन क्या होता है। तो नेचुरल कन्वेक्शन ये है, और फोर्स्ड ये लिखा हुआ है। तो if the material moves due to difference in density, the process of heat transfer is called natural और फ्री कन्वेक्शन। और if the heat heated material is forced to move by an agency like a pump or a blower, the process of heat transfer is called forced convection. Pump लगा के या एक्सटर्नल एजेंसी लगा के अगर उसको जबरदस्ती ढकेल रहे हैं तो ये फोर्स्ड कन्वेक्शन हो जाएगा, और नेचुरली हो रहा है due to difference in density तो ये नेचुरल हो जाएगा। सिंपल सी बात है, समझ में आने वाली बात है। Phenomena based on thermal convection in regulating the temperature of human body. Human body में हमारा हार्ट पंप उसको ब्लड को सर्कुलेट करता रहता है, तो उससे ब्लड का सर्कुलेशन चालू रहता है और हमारे शरीर में ऑक्सीजन के साथ साथ ब्लड बाकी भी कई काम करता है और हीट भी प्रोवाइड करता है ऑर्गन्स को। In maintaining comfortable room temperature in cold countries, cold countries में भी यही होता है कि घर के अंदर ग्लासेस वगैरह लगा लेते हैं वो लोग, तो कंडक्शन ऑफ हीट कम होती है, लेकिन जो भी होती है उसकी भरपाई घर के अंदर जो हीटिंग सिस्टम लगा रखते हैं उससे वो करते रहते हैं। लैंड सी ब्रीज, ये आपने देखी होगी कि लैंड सी ब्रीज में क्या होता है कि दिन में जब गर्मी पड़ती है, रॉक्स वगैरह जहां होती हैं वहां पर कस के धूप जब पड़ती है तो रॉक्स हो जाती हैं जल्दी गर्म, पानी देर से गर्म होता है। तो जब रॉक्स जल्दी गर्म हो जाएंगी तो वहां का जो एयर है वो लेस डेंस हो जाएगा, रेयरर हो जाएगा, और डेंसिटी पानी वाली जगह की ज्यादा होगी क्योंकि वो बाद में गर्म होगी, तो ज्यादा डेंसिटी से कम डेंसिटी की तरफ एयर चलनी शुरू हो जाती है, यानी उसको बोलते हैं सी ब्रीज। दिन में शुरू हो जाती है सी ब्रीज, और जब रात होती है तो रात को रॉक्स जल्दी ठंडी हो जाती हैं, पानी देर में, क्योंकि, क्योंकि उसका, अ, सी जो होता है हीट के, अ, स्पेसिफिक हीट ज़्यादा होता है, वो देर से ठंडा होता है पानी, और रॉक्स जल्दी ठंडी होती हैं तो वो डेंसर हो जाती है एटमॉस्फेयर रॉक्स के पास वाला, और ये रेयरर रहता है, तो उस समय चलती है लैंड ब्रीज, जमीन से हवा चलती है सी की तरफ रात को, तो वो लैंड ब्रीज चालू हो जाती है। ये कार्यक्रम होता रहता है। और मानसून्स भी ऐसा ही होते हैं, गर्मियों में पानी चढ़ता है फिर वो बरसता है घूम फिर के, तो ये आपको आइडिया ही है। अब अगला बात आता है रेडिएशन। तो रेडिएशन कौन सा प्रोसेस है? वही कि जो हीट, हीट है वो एक जगह से दूसरी जगह कैसे जा रही है। It is the process by which heat is transmitted from one place to another place without heating the intervening medium. यानी बीच के मीडियम को ये गर्म नहीं करती है, सीधे ये रेडिएट हो जाती है। रेडिएट होना आप समझते ही हैं कि जहां पर हीट पड़ेगी जाके वहां होगा, बीच के मीडियम को गर्म नहीं करेगी। जैसे आप, आप देखते होंगे कि आपने कहीं आग जलाई है तो आग से जहां पर आपको पड़ती है आग आप पर, वहां गर्म करती है। पूरे जो बीच का जो इलाका है, ऐसा नहीं कि पूरा वहां आग लग जाए चारों तरफ या वो एकदम तपिश में आ जाए, एयर बीच का जो मीडियम है वो नहीं गड़बड़ाता। थर्मल रेडिएशन की बात करते हैं। Electromagnetic radiations emitted by a body by virtue of its temperature is called thermal radiation और रेडिएंट एनर्जी। तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक जो रेडिएशंस एमिट करता बॉडी अपने टेम्परेचर की वजह से, कई फिल्में भी इस पे बनी है साइंटिफिक वाली, हॉलीवुड की बात कर रहा हूं, उसको थर्मल रेडिएशन या रेडिएंट एनर्जी कहते हैं। उसकी बेसिस पे हम थर्मल स्कैनिंग वगैरह भी करते हैं, ठीक, मिलिट्री में भी ये चीज यूज होती है। अब इसकी कुछ खास बातें, प्रॉपर्टी ऑफ थर्मल रेडिएशन क्या है? These are electromagnetic waves having wavelength range from 1 micrometer to 100 micrometer. These are also called infrared waves. Like light, thermal radiations travel in straight lines. These radiations obey the law of reflection and refraction like light does. They show the phenomena of interference, diffraction and polarization. तो ये जो थर्मल रेडिएशंस हैं ड्यू टू टेम्परेचर जो हो रहे हैं, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक की फॉल इंफ्रारेड रेज निकल रही हैं, ये सारी फिनोमिना, ये प्रॉपर्टीज ऐसे शो करती हैं। अब अगला आता बड़ा इंपॉर्टेंट और फेमस भी है, लेकिन है बहुत सरल, न्यूटन्स लॉ ऑफ कूलिंग। तो न्यूटन लॉ ऑफ कूलिंग क्या है? तो न्यूटन्स लॉ ऑफ कूलिंग क्या बताता है? <clears throat> बहुत ही सरल सी बात, states that the rate of cooling, यानी किसी भी, किसी भी चीज की ठंडे होने की दर, दर का मतलब rate, rate of cooling, rate या फिर rate of loss of heat of a body is directly proportional to the to the temperature difference between the body and its surroundings. उसकी बॉडी उस, उसके सराउंडिंग के बीच के जो टेम्परेचर डिफरेंस है उसके प्रोपोर्शनल होता है, provided the temperature difference is small. Provided क्या हो कि उसका जो टेम्परेचर डिफरेंस हो वो बहुत ज्यादा बड़ा ना हो। बाकी तो चीजें और भी हैं, लेकिन ये जो न्यूटन्स लॉ ऑफ कूलिंग बताई गई है बात, तो ये किस चीज पे डिपेंड करती है? इनका कहना है कि टेम्परेचर का डिफरेंस कितना है। जैसे चाय का कप निकलता है आपका, ठंडियों में जल्दी ठंडा हो जाता चाय, और गर्मियों में चाय काफी देर तक गर्म रह जाती है, 10 मिनट तक गर्म रह जाएगी।
जाड़ों में एकदम से फट से ठंडी हो जाती है। तो क्योंकि सराउंडिंग टेम्परेचर काफी कम होता है तो जल्दी वो ठंडा कर देता है। तो rate of loss of heat from body is minus D Q upon D T is equal to, ये माइनस इसलिए लगा है कि लॉस ऑफ हीट का जिक्र किया जा रहा है, is proportional to T minus T naught. T naught क्या है? सराउंडिंग टेम्परेचर, देखिए वातावरण का टेम्परेचर। टी क्या है? बॉडी का टेम्परेचर। तो टी माइनस टी नॉट अगर बहुत ज्यादा नहीं होगा, बहुत ज्यादा, तो ये इसको फॉलो करेगा। अब इसी में कुछ और बातें भी मैंने जोड़ दी हैं जिससे न्यूमेरिकल लगाने में आपको इससे मदद मिलती रहेगी। अब rate of loss of heat from the body is, अब ये हमने पढ़ा था अभी, यहां पर अगर हम प्रोपोर्शनलिटी हटा के कांस्टेंट यूज कर लें के, तो के क्या है? प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट है जो area and nature of the surface पे डिपेंड करता है। ये क्या है? प्रोपोर्शनलिटी, मैं पीले कलर से लिखना चाहूंगा इसको, अलग से दिखे इसलिए। Proportionality constant depend depends upon area and nature of the surface of the body. तो ये, ये के क्या है हमारा? के है प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट जो कि डिपेंड करता है एरिया पर and nature of the surface of the body पर। ठीक है, तो ये के टी माइनस टी नॉट, ये भी समझ में आती है बात। अब इसी बात को थोड़ा एक्स्ट्रापोलेट कर दिया गया है। ये जो टर्म है के टी माइनस टी नॉट को, ये नॉर्मली जो T temperature of the body है घटने बढ़ने की, इसका एवरेज ले लेते हैं हम लोग T one plus T two point two. पहले टी वन था टेम्परेचर, बाद में टी टू रहा है ना, तो हम कौन सा टेम्परेचर रखें यहाँ, तो T one plus T two upon two ले लेते हैं यहाँ पर। टी नॉट तो एटमॉस्फेयर का है ही है बाहर का, और यहाँ पर ये एम सी डेल्टा टी वाली कहानी है रेट के टर्म में, तो M C T one minus T two upon T, जहां पे लगेगा वहां पे लगा के आपको दिखाने की कोशिश करेंगे। अभी एक छोटा सा सवाल है, इसको भी करके आपको दिखाते हैं, जैसे न्यूटन्स लॉ कूलिंग पर आपको आइडिया मिल सके कि सवाल कैसे हैंडल किया जा सकता है। थोड़ा सा इसको ऊपर करते हैं। लिखा है body cools in seven minutes from 60 degree centigrade to 40 degree centigrade. सात मिनट के अंदर बॉडी कूल कर जाती है, 60 डिग्री सेंटीग्रेड से 40 डिग्री सेंटीग्रेड पहुंच जाती है। What will be its temperature after next seven minutes? Next seven minute में इसका टेम्परेचर क्या होगा बताना है, यानी 40 डिग्री सेंटीग्रेड से अब किस टेम्परेचर पे पहुंचेगी। The temperature of the surrounding is 10 degree centigrade. Temperature जो टी नॉट का जिक्र कर रहे हैं उसका टेम्परेचर है 10 degree centigrade. Assume that Newton's law of cooling holds good throughout the process. Throughout the जो प्रोसेस है न्यूटन्स लॉ ऑफ कूलिंग बराबर बैठ रहा है, उसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है। अब न्यूटन्स लॉ ऑफ कूलिंग के हिसाब से इसको लगाते हैं पहले, तो according to, according to Newton's law of cooling, पहली बात लगाते हैं, शुरुआत में जब 60 डिग्री से 40 डिग्री गई थी तो उस समय इसके लिए M C T one minus T two upon T is equal to K T one plus T two upon two minus T naught, ये फॉर्मूला इस्तेमाल करने वाले हैं हम लोग, ठीक है। अब ये एम सी डेल्टा टी है, टाइम को बस डिवाइड किया हम लोगों ने बस, तो ये वैल्यू यहाँ पे क्या रही, एम सी लिख दिया हमने, और T one minus T two का मतलब हो गया सिक्सटी माइनस फोर्टी, और रही समय की बात तो 7 मिनट को सेकंड में चेंज कर लिया, 420 सेकेंड। 7 मिनट का मतलब है 420 सेकेंड्स, ठीक। आगे यहां बात चलते हैं, के लिखा 60 plus forty, 60 plus forty upon two minus T naught, ये बात भी समझ में आई होगी। एक कदम और आगे चलेंगे, बहुत बड़ा बड़ा वैसे लिख दिया मैंने। आगे चलते हैं, सॉल्व करते हैं। तो इसको लिखा एम सी बीस अपॉन चार सौ बीस बराबर, और ये टी नॉट की जगह 10 रख दो, इसकी वैल्यू 10 अपने को मालूम थी, तो ये रही के, ये आ जाएगी 50 माइनस दस फोर्टी, तो ये वैल्यू हो गई 40। तो इसको बोल दो इक्वेशन नंबर 1। सेकंड लिखते हैं, इन सेकंड केस, सेकंड केस में क्या है कि अगले नेक्स्ट 7 मिनट्स में क्या होने वाला है, नेक्स्ट 7 मिनट्स में क्या होने वाला है, इसको लगा रहे हैं हम लोग। तो चलिए यहां पर चलते हैं।
नेक्स्ट सेवन मिनट्स के लिए एमसी ये लगाते हुए पहले टेम्परेचर कितना तो अब हो गया चालीस, मान लेते टेम्परेचर पहुँच जाता है टी टू और समय है वही सात, सात मिनट के अंदर ही, is equal to के चालीस plus T two upon two minus ten. ये इक्वेशन बनी। अब इसको मैं पहली वाली इक्वेशन से डिवाइड करूँगा जिससे एमसी खत्म हो जाए, के भी खत्म हो जाए। तो ये लिख देते हैं इक्वेशन नंबर टू। हम लोग टू को पहली वाली इक्वेशन से डिवाइड कर देंगे, तो दो को पहली से डिवाइड करोगे तो एमसी एमसी कट जाएगा, वैल्यू कितनी आ जाएगी, दो को वन से नहीं बल्कि एमसी काटना ही था, किसी को डिवाइड कर सकते थे वैसे, तो वन डिवाइडेड बाई टू कर दो, ऊपर वाला टर्म वन डिवाइडेड बाई टू कर देते हैं तो ये आ जाएगा बीस ऊपर रहेगा, चार सौ बीस कट गया और नीचे बचा फोर्टी माइनस टी टू। यहाँ आ जाइए, के के कट गया, फोर्टी बचा और नीचे बची वैल्यू ये पूरा expression forty plus T two upon two minus ten. अब इसको सॉल्व करके आंसर लेना है। अब इसको सॉल्व करो और यहाँ से जो टी टू की वैल्यू है वो आ जाएगी ट्वेंटी एट डिग्री सेंटीग्रेड और ये आपका आंसर हो जाएगा। इस तरह से ऐसे न्यूमेरिकल्स आप लगा सकते हैं और ऐसे न्यूमेरिकल लगा लेंगे तो चैप्टर फर्स्ट क्लास आपका तैयार हो जाएगा। It is up to you कि इसको कितने डिटेल्ड तरीके से आप देख के प्रैक्टिस कर रहे हैं। चलिए एक कदम और आगे चलते हैं। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रहा है, जैसे हर बार बोल रहा हूं, ये मेहनत पसंद आ रही है तो आप जरूर लाइक का बटन दबाइएगा और Arvind Academy चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा, जिससे ऐसे वीडियो जो आए आपको मिलते रहें और आपके एग्जामिनेशन में मदद करें, पढ़ाई में भी मदद करें। अगले कदम पे चलते हैं, ब्लैक बॉडी की बात करते हैं, क्योंकि ब्लैक बॉडी में बिल्कुल एक क्वालिटेटिव बात ही आपके कोर्स में रह गई है, जो कोर्स के हिसाब से है बेटा, डिटेल डिस्कशन नहीं है, तो हम उसी की बात करते हैं। A black body is one which neither reflects nor transmits but absorbs whole of the heat radiation incident on it. कहने का ये मतलब है कि अगर किसी ब्लैक बॉडी पर आप कुछ हीट डालोगे तो पूरी की पूरी वे एब्जॉर्ब कर लेगी। मोटे तौर पे अपने नेचर में आप जो आसपास देखे होंगे उसमें आँखों में लगाने वाला जो काजल, या कई लोग दिवाली पे काजल बनाते हैं, वो दिए पे रख के कार्बन जमता है, दिए के ऊपर काला काला, वही इसमें देखिएगा कोई भी रिफ्लेक्शन नहीं होता, एकदम जेट ब्लैक काला होता है।
वो परफेक्ट ब्लैक बॉडी नहीं होती, लेकिन काफी करीब हो जाती है, वो जेट ब्लैक होता है वो बिल्कुल। जो कार्बन निकलता है दिए को जलाने पर काला काला ऊपर, उसको इकट्ठा कर लीजिए लगा के, तो वो ब्लैक होता है, वो कोई रिफ्लेक्शन नहीं करता, कोई ट्रांसमिट्स नहीं करता। वहां पर कोई लाइट डालेंगे तो वो एकदम सारा एब्जॉर्ब कर लेती, कर लेता है लाइट। तो एक black body is one which neither reflects, कोई रिफ्लेक्शन ना हो, कोई ट्रांसमिशन ना हो, ट्रांसमिट ना करे, सबका सब रेडिएशन एब्जॉर्ब कर ले, उसको हम बोलते हैं ब्लैक बॉडी। और when a black body is heated to a high temperature, अगर उस ब्लैक बॉडी को हाई टेम्परेचर पे हीट करें हम, it emits radiation of all possible wavelengths within a certain wavelength range. अगर हम लोग ब्लैक बॉडी को ब्लैक बॉडी को अगर हम लोग हीट करते हैं तो हीट करने पे सारी तरह की वेवलेंथ्स वो सर्टन रेंज में प्रोवाइड भी कर देता है हीट करने पर। The radiations emitted by a black body, block लिखा है, ब्लैक होना चाहिए, are called full of black body radiations. तो ये ब्लैक बॉडी की कहानी है, थोड़ी और कहानी भी इसमें लिख रखी है। फेरीज ब्लैक बॉडी, क्योंकि normal black body, perfect black body हमारे नेचर में हमको नहीं मिलती, तो इसके लिए आर्टिफिशियल ब्लैक बॉडी बनाई गई, और ये फेरीज ब्लैक बॉडी को हम लोग लगभग परफेक्ट ब्लैक बॉडी मानते हैं। तो the wavelength range of emitted radiation is independent of the material of the body and depends only on the temperature of the black body. Wavelength range की बात लिख रहे हैं। ये जो फेरीज ब्लैक बॉडी है, इसमें यहां पर एक आप देखिए लैम्प ब्लैक कोटिंग लिखा है। लैम्प ब्लैक कोटिंग वही है जो पहले जमाने में लैंप जलाया जाता था और जलने से जो कार्बन निकलना था, दिए वाला कार्बन कह लीजिए, वो लैंप वाले कार्बन को यहां पे पोत दिया गया है अंदर। इस तरह का एक स्ट्रक्चर है। यहां से इंसिडेंट रेडिएशन डाली जाएगी और बीच में नुकीला हिस्सा कर दिया गया है, इसलिए कि कहीं अगर नुकीला ना होता तो ऐसा हो सकता था, फ्लैट होता कि एक रे पड़ती और सीधे ही बैक कर जाती। अगर केवल हिस्सा ऐसा होता, there is a chance कि एक रे ऐसे पड़े और ऐसे ही वापस कर जाए, ऐसा ना हो, क्योंकि हमें जो भी रेडिएशन आएगा अंदर उसको एब्जॉर्ब कराना है, बाहर निकलने नहीं देना है। ब्लैक बॉडी क्या करती है, जो भी रेडिएशंस पड़ते हैं उसको एब्जॉर्ब कर लेती है फुली। तो यहाँ पर यहाँ एक नुकीला हिस्सा बना दिया कि अगर यहाँ पर पड़ेगा ये तो कहीं ना कहीं रिफ्लेक्ट कर जाएगा और इसके अंदर फंस जाएगा, और ये लैम्प ब्लैक कोटिंग है ये एब्जॉर्ब करती रहेगी तो इसी के अंदर समा जाएगा ये। आप समझ पाए होंगे। तो इस तरीके से ये इंसिडेंट रेडिएशंस को पूरा एब्जॉर्ब कर लेगा। कल को हम इसे गर्म करेंगे, काफी हीटअप करेंगे, तो ये हीट रेडिएशन जितने भी वेवलेंथ पॉसिबल है सर्टन रेंज के अंदर सारी वेवलेंथ को एमिट भी कर देगा। तो ये ब्लैक बॉडी की तरह ये फेरीज ब्लैक बॉडी जो है उसकी वो ये होती है, जो आपके, आपको मालूम होनी चाहिए अपने कोर्स के हिसाब से। रही किरचॉफ्स लॉ की बात, तो किरचॉफ्स लॉ में ये जो बात लिखी है इसको थोड़ा याद करना पड़ेगा, वरना डिटेल आपको समझाना पड़ेगा जो कोर्स में आपके नहीं है। और इसका एक सरल रूप भी बाजू में मैंने लिख रखा है, वो भी मैं आपको बताऊंगा। खैर इसको मैं रीड आउट तो कर ही देता हूं कम से कम आपके लिए। देखिए यहां पर क्या बोला गया है कि Kirchhoff's law of heat radiation states that at any given temperature, किसी भी टेम्परेचर पर जो रेशियो है emissive power to the absorptive power, ये पावर्स को याद कर लीजिए क्योंकि इस पावर के बारे में कोर्स में नहीं पढ़ना है आपको। The ratio of the emissive power to the absorptive power corresponding to the certain wavelength is constant for all bodies and this constant is equal to the emissive power of the perfect black body at the same temperature and corresponding to the same wavelength. ये किरचॉफ लॉ है, थोड़ा सा पढ़ने में मुश्किल नजर आता है। इसका एक सिंपल वर्जन मैं आपको देता हूं। In other words Kirchhoff law दो तरीके से कह सकते हैं आप। The absorptive power of a black body is equal to the emissivity. Absorptive power of black body is equal to the emissivity. This is another form of Kirchhoff's law. एक लाइन में कि absorptive power of a body is equal to its emissivity. दूसरी तरीके से किरचॉफ्स लॉ से क्या इन्फरेंस निकाला जाता है कि एक good absorber is a good emitter, a good emitter is a poor reflector. A good absorber जो बढ़िया एब्जॉर्प्शन करता है वो गुड एमिटर रहता है, और जो गुड एमिटर रहता है वो पुअर रिफ्लेक्टर रहता है। यानी ब्लैक बॉडी जैसे अच्छी एब्जॉर्बर है तो अच्छा एमिटर भी है, और जो अच्छा एमिटर रहता है वो रिफ्लेक्शन कम करता है। तो ये बात आप यहाँ पे ध्यान रख सकते हैं, जो किरचॉफ लॉ के बारे में पूछी जाए तो आप बता सकते हैं या कह सकते हैं, इससे आपको बेहतर एक आइडिया मिल जाएगा।
चलिए फिर ग्रीन हाउस इफेक्ट की बात आती है, और ग्रीन हाउस इफेक्ट में क्या है ये आपको पता होगा, थोड़ा सा याद दिला देता हूं आपको। This is the phenomena which keeps the earth surface warm at night. अब क्या होता है कि सोलर एनर्जी या हीट एनर्जी पड़ती है, पड़ने के बाद हमारा जो एटमॉस्फेयर है जहां पे carbon dioxide and other gases हैं लोअर एटमॉस्फेयर में, तो दिन में तो सूरज देवता प्रसन्न रहते हैं, नॉर्मली हीट पड़ गई। रात को क्या होता है कि जो रेडिएशंस हैं ये रेडिएशंस धरती से निकलते हैं वापसी के लिए, रिफ्लेक्ट एमिट करती है धरती, तो infrared waves radiated by earth, रात को ये रेडिएट करती है धरती, सुबह एब्जॉर्ब करती है दिन में। लेकिन ये जो एटमॉस्फेयर रहता है कार्बन डाइऑक्साइड का और अदर गैसेस का लोअर टेम्परेचर पे, इन रेडिएशंस को, इंफ्रारेड रेडिएशंस को आगे निकलने नहीं देता, क्योंकि अगर निकलने दे देगा तो धरती ये रेडिएट करती जाएगी और ये जो वार्मनेस है धरती की ये खत्म हो जाएगी, बहुत ठंडापन आ जाएगा। अगर धरती के पास बहुत ठंडापन आ गया तो यहां पर जो फसलें उगती हैं, वेजिटेबल्स उगती हैं, इनके लाले लग जाएंगे, उगेंगे नहीं ये। तो फसलें नहीं होंगी तो खाएंगे क्या हम लोग? अल्टीमेटली पैसा तो खाएंगे नहीं, खाएंगे तो अनाज, खाओगे तो अनाज ना, वो तो अन-, फस-, पौधों से ही, पेड़ पौधे से ही भोजन मिलेगा ना। तो जब वही उग नहीं पाएंगे तो कैसे काम चलेगा, फिर हमारा सर्वाइवल खत्म हो जाएगा। इसलिए ये ग्रीन हाउस इफेक्ट क्या होत करता है, रात को इंफ्रारेड रेज जब निकाल रेडिएट करती है धरती तो उनको ट्रैप कर लेता है, तो गर्माहट बनी रहती है और हमारा जीवन ईश्वर की कृपा से बढ़िया चलता रहता है। ये कहानी रहती है। उम्मीद आप समझ पा रहे होंगे। आगे की बात करते हैं। एक और लॉ, आज दो लॉ है अभी, एक स्टीफन बोल्ट्जमैन लॉ है। स्टीफन बोल्ट्जमैन लॉ क्या बोलता है हमारे सामने? वो ये बोलता है कि this law states that the total heat energy emitted by a perfect black body, जो टोटल हीट एनर्जी होती है एमिट करता है perfect black body per second per unit area, per second per unit area is directly proportional to the fourth power of the absolute temperature of its surface. ये बेसिकली इस तरह की कहानी कहता है। तो total heat energy emitted by a perfectly black body per second per unit area. और कौन एमिट कर रहा है? Perfect black body. Total energy emitted by the perfectly black body per second per unit area is directly proportional to the absolute temperature, the fourth power of the absolute temperature. और इसको E is equal to sigma T की पावर 4 बोलते हैं, और सिग्मा आपका स्टीफन बोल्ट्जमैन कांस्टेंट होता है। तो यही हमारा स्टीफन बोल्ट्जमैन लॉ है कि अगर T हमको पता हो एब्सोल्यूट टेम्परेचर, तो परफेक्टली ब्लैक बॉडी का एमिशन कितना है पर सेकंड पर यूनिट एरिया, वो हम एनर्जी निकाल सकते हैं। एक बड़ा इंपॉर्टेंट लॉ है, जरा सा लॉ है, आप क्या पूछा जा सकता है, इंपॉर्टेंट लॉ है, तो ये लॉ बड़े काम का बन जाता है। चलते हैं एक कदम और आगे। अब ये इसी में थोड़ा सा और वेरिएंस है स्टीफन बोल्ट्जमैन लॉ में। When a black body at temperature T is placed in an enclosure at a temperature T naught, कोई ब्लैक बॉडी है, अब किसी इंक्लोजर यानी बाजू में इसका जो सराउंडिंग वो टी नॉट में रख दी है, टी नॉट है टेम्परेचर किसी का, और ये टेम्परेचर टी पर है, टेम्परेचर टी पर है black body. In enclosure at temperature T naught, the net heat energy radiated per second per unit area. Net heat energy कितना रेडिएट अब होगी? तो E is equal to sigma T की पावर 4 माइनस टी नॉट की पावर 4, इसका डिफरेंस हो जाएगा, जैसा वहां लिखा है E is equal to sigma T की पावर 4 माइनस टी नॉट की पावर 4। ये पर सेकंड पर यूनिट एरिया इतनी energy perfectly black body emit करना चालू करेगी। आगे समझते हैं, अगला इंपॉर्टेंट लॉ है वेन, ये वेरी इंपॉर्टेंट एग्जाम में पूछा बहुत जाता है, ये दोनों लॉ जो पीछे बताए, स्टीफन बोल्ट्जमैन लॉ और ये वेन डिस्प्लेसमेंट लॉ, ये दोनों बहुत ही काम के लॉ हैं। ये लॉ क्या बोलता है आपको? Wien displacement law states that the wavelength delta m corresponding to, to which the energy emitted by a black body is maximum is inversely proportional to its absolute temperature. Delta m का मतलब क्या है? वो वेवलेंथ जिस पर एनर्जी मैक्सिमम होती है। अभी ग्राफ भी दिखाएंगे आप। डेल्टा एम क्या है? वो एनर्जी जिस पे black body maximum energy emit करती है, वो एब्सोल्यूट टेम्परेचर के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है। यानी जैसे जैसे एब्सोल्यूट टेम्परेचर बढ़ेगा वैसे वैसे डेल्टा एम छोटा होता जाएगा।
मैक्सिमम एनर्जी जो रिलीज करने वाला डेल्टा है उसका डेल्टा एम छोटा होता जाएगा। और ये इसका वेन्स डिस्प्लेसमेंट लॉ क्या है, delta M into T is equal to B. B constant है जिसकी वैल्यू देखिए लिखी हुई है, वेन्स कांस्टेंट बोलते हैं इसको, 2.9 इंटू टेन के पावर माइनस थ्री एम के, और टी और डेल्टा एम दोनों का प्रोडक्ट है, कांस्टेंट है, टी बढ़ेगा तो डेल्टा एम घटेगा। अब ग्राफ क्या बोलता है देखिए यहाँ पर, ये देखिए ग्राफ है और उसके बारे में कुछ बातें लिखी हुई है जो दिखाता हूं आपको। Conclusions drawn from the black body spectrum जो बाजू में बनाया है, बिल्कुल आसान ग्राफ है, घबराने की आवश्यकता नहीं है। आपको समझा ही दो, ग्राफ पढ़ पढ़ के समझाता हूं। एट ईच टेम्परेचर, <coughs> ये देखिए यहां पर, यहां पर हमने लेमडा दिखाने की कोशिश की है और यहां पर एनर्जी विथ लेमडा, ये लेमडा के साथ कितनी एनर्जी है, और इसके साथ ये देखिए ये जो ग्राफ बनाया है इसके लिए टेम्परेचर 998 केल्विन, ये ऊपर वाला जो है टेम्परेचर बढ़ा दिया दस सौ पंचानबे केल्विन, और टेम्परेचर बढ़ा दिया बारह सौ फिफ्टी नाइन केल्विन, फिर फोर्टीन फोर्टी नाइन केल्विन, फिर सिक्सटीन फोर्टी सिक्स केल्विन। तो केल्विन बढ़ाते चले गए टेम्परेचर। इधर लेमडा माइक्रॉन्स में, इधर एनर्जी उस लेमडा से एसोसिएटेड। अब देखते हैं एट ईच टेम्परेचर a black body emits continuous heat radiation spectrum. Her temperature पर हमारी जो लेमडा की एनर्जी है वो कॉन्टिन्यूअस है, कहीं पर ब्रेक करता हुआ ग्राफ नहीं है। देखिए टेम्परेचर बढ़ाते जा रहे हैं लेकिन हमें कॉन्टिन्यूअस एनर्जी मिल रही है, कॉन्टिन्यूअस हीट रेडिएशन स्पेक्ट्रम मिल रहा है। The energy is not distributed equally amongst all wavelength. हमें यह भी समझ में आता है कि जो एनर्जी है वो हर वेवलेंथ के लिए समान नहीं है। समान होती तो फ्लैट लाइन मिल जाती, सबके लिए एक ही एनर्जी। किसी के लिए देखिए इस लेमडा के लिए ज्यादा एनर्जी है, यहां तो ज्यादा फर्क हो गया है, यहां तो और बम्पर फर्क है, या तो और बम्पर फर्क है। इस लेमडा के लिए ये जो लेमडा दिख रहा है इसके लिए तो इतनी एनर्जी है, और इस वाले लेमडा के लिए कम है, और इस वाले लेमडा के लिए तो बहुत ही कम है, ये इतनी एनर्जी है केवल। देख पा रहे होंगे इसके लिए इतनी एनर्जी है और इस वाले के लिए तो मैक्सिमम एनर्जी है, ऊपर वाले की तो क्या बात की जाए। तो हर लेमडा के लिए एनर्जी अलग अलग है, इस ग्राफ से ये दिखाई पड़ा हमको। तो दो बातें पहली लाइन से हमको दिखाई पड़ी कि एट ईच टेम्परेचर एक black body emits continuous heat radiation, heat radiation continuous मिला, लेकिन सभी लेमडा के लिए एनर्जी सेम नहीं है। दूसरा, the energy associated with the radiation of particular wavelength increases with increase in temperature.
एनर्जी जो एसोसिएट है रेडिएशन के लिए पर्टिकुलर वेवलेंथ के लिए टेम्परेचर इंक्रीज करने के साथ बढ़ जाती है। जैसे जैसे आपने टेम्परेचर बढ़ाया है, कोई भी लैम्डा ले लें, जैसे यहां का लैम्डा लिया, ये देखो यहां से यहां उछल गई, फिर यहां से यहां टेम्परेचर बढ़ाया तो उछल गई, ये टेम्परेचर यहां पहुंच गई, यहां बढ़ाया तो यहां पहुंच गई। यानी टेम्परेचर बढ़ाने के लिए उसी लैम्डा पर मिलने वाली एनर्जी बढ़ गई है। ये यहाँ इस सेकंड पॉइंट में एकदम माइन्यूट फाइन पॉइंट आपको क्लियर करा रहा हूं, अगर आपकी पढ़ने की इच्छा है तो। एज वेवलेंथ इंक्रीजेस, वेवलेंथ जैसे कि बढ़ रही है, the energy emitted increases, reaches a maximum for a particular wavelength lambda m and then decreases. अब जैसे जैसे हम लैम्डा को बढ़ाते हैं, इस दिशा में बढ़ते हैं, वैसे वैसे क्या देखते हैं कि एनर्जी धीरे धीरे बढ़ती है। इस वाले ग्राफ को देखें, एनर्जी धीरे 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 बढ़ती है, टॉप अचीव करती है एक पर्टिकुलर लैम्डा के लिए, और फिर वो धीरे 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 नीचे चली जाती है। ये बिहेवियर शो करती है। लास्ट स्लाइड में आ जाते हैं। The wavelength lambda of maximum emission shifts towards the lower wavelength side as the temperature of the black body radiation increases. अब क्या हुआ, यहां पर देखिए जो मैक्सिमम हमें लैम्डा एम मिल रहा था नौ सौ अट्ठानबे पे, एक हज़ार केल्विन मोटा मोटा इतना था लैम्डा एम। टेम्परेचर बढ़ाने पे शिफ्ट हो गया लैम्डा एम। लैम्डा एम क्या है? वो लैम्डा जिस पर मैक्सिमम एनर्जी मिल रही है, यानी इस कर्व का पीक, इस कर्व का पीक यहां चला आया। ये देखो लैम्डा शिफ्ट हो रही है ना, इसके लिए लैम्डा यहां थी, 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 और इसके लिए लैम्डा कुछ यहां के आसपास आ गई। तो ये देखिए इसके लिए लैम्डा शिफ्ट होती जा रही है as we are increasing the temperature. ये देखो बारह सौ साठ, चौदह सौ उनचास, सोलह सौ छियालीस केल्विन। यही मेन पॉइंट है जिसको लेके ये लगे हुए हैं कि the wavelength lambda m of maximum emission shifts towards the lower wavelength. Lower wavelength lambda m छोटी हो रही है maximum wavelength as the temperature of the black body increases. Black body radiation जैसे इंक्रीज हो रहा है फॉर हायर टेम्परेचर। इसी को बोलते हैं वेन डिस्प्लेसमेंट लॉ। पांचवा पॉइंट जो स्टीफन बोल्ट्जमैन लॉ को भी प्रूफ कर देता, और आखिरी point, area under a curve represent the total energy emitted by a perfect black body per second per unit area over the complete wavelength range at that temperature. This area is found to increase. यानी इसके अंदर अगर मैं ग्राफ के अंदर ये पूरा एरिया अंडर द कर्व निकाल दूं तो ये एनर्जी क्या दिख रही है आपको पर सेकंड पर यूनिट एरिया अगर निकालूं, this area is found to increase with fourth power of the absolute temperature. E is proportional to T की पावर फोर, और यही हमारा Stefan Boltzmann law of heat radiation था।
और इसके साथ ही आपका ये पूरा पूरा चैप्टर खत्म हो जाता है। तो बेटा आपने देखा कि पूरी पढ़ाई के दौरान मैंने प्योर टीचिंग आपको करके दी है, कोई वेस्टेज ऑफ टाइम नहीं किया। अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक करने में आपका कुछ नहीं जाता, अरविंद सर को मोटिवेशन आता। और अगेन अगर आपका इससे हेल्प होता है, काम बनता है, तो अपने एक दोस्त के साथ इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा, जिससे उसको अच्छा कंटेंट मिले आपके फ्रेंड को, और मुझे पॉजिटिव मोटिवेशन और अच्छे वीडियो बनाने का। ये आपका प्रॉमिस मुझसे चाहिए, क्योंकि इसमें ये आपकी तरफ से अरविंद सर को गुरु दक्षिणा होगी, जिसमें कोई खर्चा आपका नहीं लग रहा होगा। ये अरविंद सर के वन शॉट औरों से अलग थे। क्यों अलग थे? क्योंकि इसमें सारे टॉपिक कवर किए गए हैं। जीरो टू हीरो सीरीज रही, कोई बच्चा कुछ भी नहीं पढ़ा था, अगर इसको पढ़ा है तो उसका कॉन्फिडेंस, उसकी नॉलेज काफी बढ़ जाएगी, काफी उसको मजबूती आ जाएगी। साथ में पढ़ाते वक्त जैसा आपने देखा प्योरेस्ट फॉर्म ऑफ टीचिंग थी, कोई फालतू टॉक्स, टॉक्स नहीं की है कि आपका समय वेस्ट किया जाए। कई बच्चों को ऐसा लगता है कि उनको इसका प्रेजेंटेशन मिले तो और अच्छी बात हो सकती है, उसका भी बंदोबस्त किया है। आप Arvind Academy Telegram Channel को ज्वाइन कर सकते हैं, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, वहां पर मैं पीडीएफ लोड कर, अपलोड कर दूंगा और आपकी पढ़ाई में एक मदद और मिल जाएगी। कुछ बच्चे मुझसे पढ़ना चाहते हैं तो उसके लिए आपको Arvind Academy का ऐप मिल जाएगा, उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में है, आप उसको डाउनलोड कर लीजिए। और कई तरह के कोर्सेज वहां पर हैं, जो सुटेबल कोर्स लगे उसको लेके ज्वाइन कर लें। वो सारे कोर्सेज बहुत अच्छे मार्क्स दिलवाने में सक्षम हैं। तो उम्मीद करता हूं ये हार्डवर्क जो अरविंद सर आपके लिए कर रहे हैं, इसमें जरूर आपको ट्रेमेंडस मदद मिल रही होगी। आपके कमेंट्स का और लाइक का मुझे वेट रहेगा। Thank you very much, wish you all the best.